मास्टर बैच 2.0 के लेक्चर नंबर 28 में आप सब लोगों का स्वागत है। तो ये है यूनिट नंबर 4 ऑप्टिक्स का लेक्चर नंबर 4 और आज की इस क्लास का हमारा टॉपिक है प्रिज्म एंड Aberration, यानी कि प्रिज्म और विपथन बोलते हैं इसको हिंदी में। और इसमें हम सिर्फ और सिर्फ दो विपथन के ऊपर फोकस करेंगे। एक है हमारा Chromatic Aberration यानी कि वर्ण विपथन और दूसरा है Spherical Aberration यानी कि गोलीय विपथन। तो आज की इस क्लास में हम इन्हीं टॉपिक के ऊपर बेस्ड TGT, PGT और जीआईसी के प्रीवियस ईयर और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और देखिए आज का ये जो लेक्चर है वो ऑप्टिक्स के जो भी आगे लेक्चर्स होंगे या जो भी पीछे हुए हैं उन सब में एक काफी इंपॉर्टेंट लेक्चर है, क्योंकि ये ऐसे टॉपिक हैं कि इनसे एग्जाम में क्वेश्चंस आते ही आते हैं, इसमें कोई प्रोबेबिलिटी वाली बात नहीं है, इनसे क्वेश्चन आते ही आते हैं। और क्वेश्चंस के पूछे जाने का जो पैटर्न है वो लगभग फिक्स है, मतलब इसमें बहुत ज्यादा कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं बनाई जा सकती इन क्वेश्चंस में। अगर आपको इनके थियरी को आपने अच्छे से कवर किया है, सारे फार्मूले आपको पता है, तो इनके क्वेश्चंस के गलत होने के चांसेस न के बराबर है। ठीक है, इसलिए आज के इस लेक्चर को आप बहुत ही ध्यान से देखें और हम कोशिश करेंगे कि जो भी क्वेश्चन हम यहाँ पर आज डिस्कस करने वाले हैं, लगभग 20 क्वेश्चन है, उन 20 क्वेश्चन में इनसे जितने भी पॉसिबल टाइप के क्वेश्चंस हो सकते हैं वो सारे क्वेश्चन, सारे कॉन्सेप्ट इसके अंदर इंक्लूड हो जाए। बाकी अगर आप इसके थियरी के लेक्चर को देखना चाहते हैं, आप इनको डिटेल में समझना चाहते हैं, तो उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाकर के इन दोनों टॉपिक को अच्छे से समझ सकते हैं। और नोट्स के लिए आप प्ले स्टोर पर जाकर के Physics Scholar का ऐप डाउनलोड करके उसमें TGT, PGT और जीआईसी की बैच के लिए रजिस्टर कर दीजिए। जैसे हमें टाइम मिलेगा हम आपको उस बैच में अलाउ कर देंगे। ठीक है, जैसे आप में से बहुत सारे लोग ग्रुप में मैसेज कर रहे हैं कि सर हमें कोई कंटेंट नहीं दिख रहा है, हमें नोट्स नहीं दिख रहा है, क्या इसको परचेज करना पड़ेगा? तो ऐसी कोई बात नहीं है, बिल्कुल फ्री सारे नोट्स आपके ऐप के ऊपर अवेलेबल हैं। ऐप के अंदर आप जाएंगे तो सबसे ऊपर लेफ्ट में ऑल कंटेंट नाम का जो सेक्शन है उसमें सारे के सारे नोट्स आपके अवेलेबल हैं, लेकिन आपको वो नोट्स का एक्सेस तब तक नहीं मिलेगा जब तक हम आपको उसमें अलाउ नहीं कर देते। अब मैं हमेशा मोबाइल लेकर के नहीं बैठा रहता हूं और या मैं हमेशा चेक भी नहीं करता रहता हूं कि किस कौन कौन लोगों ने ऐप में इंस्टॉल किया है, रजिस्टर किया है। तो मैं जब भी देखता हूं तो मैं जितने भी लोग रहते हैं मैं सबको एक तरफ से अलाउ कर देता हूं। तो अगर आपके साथ ऐसा केस है तो परेशान नहीं होना है, आपको उस दिन या अगले दिन तक हम अलाउ कर देंगे किसी भी तरीके से। ठीक है, चलिए फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। और आज की इस क्लास का सबसे पहला क्वेश्चन देखिए। A prism of angle 60 degree has minimum deviation angle of 30 degree. What is the refractive index of material of prism? देखिए आसान सा सवाल है और आसान सवाल से स्टार्ट कर रहे हैं, आगे आगे थोड़ा सा लेवल बढ़ाएंगे। एक प्रिज्म का प्रिज्म कोण दिया हुआ 60 डिग्री और उसका न्यूनतम विचलन कोण है 30 डिग्री। तो कह रहे हैं कि प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक बताइए। तो प्रिज्म के पदार्थ के अपवर्तनांक की अगर बात करें तो इसका फार्मूला आपको पता होगा। प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक म्यू के लिए जो फार्मूला है दो तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। सपोज आप यहां से कोई लाइट इंसिडेंट हो रही है, फिर वहां से इसका रिफ्रैक्शन हो रहा है, तो ये जो इंसिडेंट रे है अगर आप यहां पर एंगल ऑफ इंसिडेंस पता कर लें और ये जो रिफ्रैक्टेड रे है यहां से आप एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन पता कर लें, तो आप अपवर्तन का नियम प्रयोग करते हुए sine I upon sine R बराबर refractive index of this medium with respect to air या वैक्यूम या जो भी बगल में मीडियम है उसके रिस्पेक्ट में, तो म्यू इक्वल टू आपको यहां से मिल जाएगा सिंपल सा sine I upon sine R के रूप, अगर आपको ये वाला आई और ये वाला आर पता है तो। या इसी तरह से दूसरे वाले सतह से जो रिफ्रैक्शन होगा, क्योंकि ये लाइट अंदर जाएगी रिफ्रैक्ट होकर के इस सरफेस पर पड़ेगी, दोबारा से रिफ्रैक्शन होगा, तो अगर आपको यहां वाला आई टू और are to पता है तब भी आप यहां पर लिख सकते हैं। आप कह सकते हैं mu equal to sine I one upon इसको आर वन बोलते हैं और इज इक्वल टू आप बोल सकते हैं sine I two upon R two. तो ये स्नेल के फार्मूले के अकॉर्डिंग आप इस प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आपको इस प्रिज्म का प्रिज्म कोण दिया हो, एंगल ऑफ डेविएशन दिया हो और आपको ये अलग से आर वन I one ऐसा न दिया हो, तो ऐसे केस में भी हमारे पास फार्मूला है। लेकिन उस फार्मूले से पहले आप एक चीज याद रखें, ये एंगल अगर I one है और ये आर वन है, ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर भी जब रिफ्रैक्शन होगा, ये लाइट ऐसे जाती है, रिफ्रैक्ट होके जाती है, तो यहाँ पर ये आपका आई टू है जिसको हम स्मॉल ई से रिप्रेजेंट करते हैं, एंगल ऑफ इमरजेंस बोलते हैं या निर्गत कोण बोलते हैं। और ये जब रिफ्रैक्ट होती है तो नॉर्मल के साथ जो एंगल बनाती है इसको हम are to बोलते हैं। ये I one are one, ये आई टू और are to. तो हमारे पास एक जनरल फार्मूला है और वो ये है कि I one plus I two बराबर ए प्लस डेल्टा, ये इक्वेशन नंबर वन। दूसरा R one plus R two, R one plus R two बराबर ये है आपका रिफ्रैक्टिंग एंगल या प्रिज्म एंगल ए, तो यहां पर हो जाएगा ए, इसको हम मान लेंगे इक्वेशन नंबर टू। तो किसी भी प्रिज्म के केस में आपको ये दो जनरल फार्मूले याद रखने हैं। इसमें अगर हम कंडीशन यूज करें, कंडीशन ऑफ मिनिमम डेविएशन, यानी न्यूनतम विचलन की स्थिति में क्या होता है, तो न्यूनतम विचलन की स्थिति में यहां पर I one और आई टू ये दोनों आपस में बराबर होते हैं और आर वन और are to भी आपस में बराबर होते हैं। और इस कंडीशन को जैसे हम इस फार्मूले में अप्लाई करेंगे, I one और आई टू दोनों की जगह पर आई रखेंगे, आर वन और are to दोनों की जगह पर आर रखेंगे, तो यहां से निकल के आ जाएगा क्या, यहां से निकल जाएगा आपका आ, ये हो जाएगा I equal to A plus, अब इस डेल्टा का नाम हो जाएगा डेल्टा एम, मिनिमम डेविएशन हो गया तो डेल्टा एम, और अपान में आ जाएगा टू, और यहां से आ जाएगा आपका R is equal to A upon, ठीक है। और अब ये आई और आर की जो वैल्यू आ रही है उसको आप चाहे इस वाले में रख दीजिए चाहे इस वाले में रख दीजिए, तो आपको इस प्रिज्म के पदार्थ का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मिल जाएगा। क्योंकि अभी जो आई आया है, आप इस आई को चाहे I one बोलिए चाहे आई टू बोलिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि I one और आई टू दोनों सेम ही चीज है। और इस आर को आप चाहे आर वन बोलिए चाहे are to बोलिए, दोनों सेम ही चीज है। तो आप किसी भी फार्मूले में रख दीजिए तो आपको यहां से मिल जाएगा mu is equal to sine और आई की जगह पर हो जाएगा A plus del M by two और अपान में साइन are की जगह पर हो जाएगा ए बाई।
तो प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक निकालने के लिए आप किसी भी तरीके से आगे बढ़ सकते हैं, डिपेंड करता है कि आपके इस सवाल में कौन सी कंडीशन गिवन है। देखिए ये सारी बातें मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आगे जितने भी प्रिज्म के क्वेश्चन होंगे उनके लिए हमें अलग से कोई भी थियरी नहीं बतानी है, इन्हीं के अंदर सारे के सारे सवाल आपके सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, तो इतनी चीजें आप ध्यान रखें। अब हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इस सवाल के ऊपर आते हैं, इसको आप नोट कर लीजिए। चलिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इस क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है प्रिज्म कोण का मान 60 degree, prism angle A equal to 60 degree और angle of deviation, angle of minimum deviation यानी del M is equal to 30 degree. और आपको म्यू पता करना है, तो म्यू के लिए हमारे पास ये formula mu equal to sine A plus del M by two और अपान साइन ए बाई, बस इतना ध्यान रखना है कि ये फार्मूला हम मिनिमम डेविएशन की कंडीशन में अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ पर वैल्यू पुट कर दीजिए, sine A plus del M, ये 60 और 30 इसका आधा करेंगे कितना हो जाएगा, 90 का आधा यानी 45, और अपान में sine A by two, A मतलब 60 और इसका आधा कर देंगे 30, साइन 30। साइन 45 की वैल्यू कितनी, साइन 45 की वैल्यू वन अपान रूट टू और साइन 30 की वैल्यू वन अपान टू, ये रेसिप्रोकल होकर के मल्टीप्लाई करेंगे one upon root two into two upon one, two का मतलब होता है root two upon root two, root two into root two, तो एक रूट टू यहाँ पर बच जाएगा जिसकी वैल्यू 1.414 होती है। ठीक है, तो डेसिमल में नहीं दिया था, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक, चलिए ये तो आसानी था, सिर्फ और सिर्फ ये फार्मूला याद होगा तो आप ये सवाल को कर ले जाए। अगला सवाल देखिए, question number 2, The dispersive power of lenses used in an achromatic combination are in the ratio 5 ratio 3. The focal length of concave lens is 15 centimeter. The focal length of the other lens will be. यानी एक जो आपको पता है अक्रोमेटिक लेंस बनाने के लिए एक कॉन्वेक्स और एक कॉन्केव लेंस का कॉम्बिनेशन यूज किया जाता है, और अक्रोमेटिक होने के लिए जो कंडीशन होती है, कंडीशन फॉर अक्रोमेटिज्म, वो कंडीशन होती है omega one upon F one plus omega two upon F two is equal to zero के। ठीक है, तो ये जो कंडीशन ऑफ अक्रोमेटिज्म है, इस कंडीशन को यूज करते हुए आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि आपका जो पूरा अक्रोमेटिक लेंस है, यानी एक कॉन्वेक्स और एक कॉन्केव लेंस का जो कॉम्बिनेशन है, वो ओवरऑल पूरा कॉम्बिनेशन कॉन्वेक्स लेंस की तरह काम कर रहा है कि कॉन्केव लेंस की तरह काम कर रहा है। अगर आपका पूरा कॉम्बिनेशन एक कॉन्वेक्स लेंस की तरह या कन्वर्जिंग लेंस की तरह काम कर रहा है, इसका मतलब उसमें जो ओमेगा की कम वाली वैल्यू है वो कॉन्वेक्स लेंस के लिए आपको यूज करना पड़ेगा। ओमेगा की वैल्यू कम कर लीजिए या एफ की वैल्यू जो कम है वो कॉन्वेक्स लेंस के लिए होना चाहिए।
यानी जो आप अक्रोमेटिक लेंस बना रहे हैं उसमें एक कॉन्वेक्स और एक कॉन्केव है। अगर आप चाहते हैं कि ये पूरा कॉम्बिनेशन एक कॉन्वेक्स लेंस की तरह या कन्वर्जिंग लेंस की तरह काम करे, तो इसके लिए आपको जो कॉन्वेक्स लेंस आपने यूज किया उस कॉम्बिनेशन के अंदर उसका डिस्पर्सिव पावर या उसकी फोकल लेंथ कम रखनी होगी, या कह लीजिए पावर जो है, फोकल लेंथ कम होने का मतलब क्या, पावर क्या हो जाएगा, ज्यादा। अगर आप ऐसा करते हैं तब जाकर के आपका पूरा कॉम्बिनेशन एक कॉन्वेक्स लेंस की तरह काम करेगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपका पूरा कॉम्बिनेशन एक कॉन्केव लेंस की तरह काम करे, तो कॉन्केव लेंस की तरह काम कराने के लिए आपको यह ध्यान रखना होगा कि ओमेगा की जो ज्यादा वाली वैल्यू होगी वो कॉन्वेक्स लेंस के लिए होगी, ठीक है ना। एफ की जो ज्यादा वाली वैल्यू होगी वो कॉन्वेक्स लेंस के लिए होगी। ये एक पॉइंट है जो मिस होता है, जिसकी वजह से क्वेश्चंस ज्यादातर गलत हो जाते हैं या आंसर उल्टा आ जाता है। और आप देखिएगा इसके ऑप्शन में दो दो आंसर ऐसे हैं जो करेक्ट हो सकते हैं। आपका ये भी आंसर आ जाएगा और आपका ये भी आंसर आ जाएगा। अगर आप इस बारीकी को ध्यान नहीं रखते हैं तो इन दोनों में कंफ्यूजन हो सकता है, क्योंकि एक कॉन्केव लेंस दिया है तो दूसरा तो कॉन्वेक्स ही होगा अक्रोमेटिक लेंस में, और कॉन्वेक्स में 25 भी पॉसिबल है, कॉन्वेक्स में 9 भी पॉसिबल है। लेकिन ध्यान रखें कि आपका जो अक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन होता है, अगर उसमें कुछ भी नहीं बोला गया कि पूरा कॉम्बिनेशन इसकी तरह काम कर रहा है कि इसकी तरह काम कर रहा है, तो अंडरस्टूड ये होता है कि पूरा का पूरा कॉम्बिनेशन एक कन्वर्जिंग लेंस या अभिसारी लेंस की तरह काम कर रहा है। और अगर वो अभिसारी लेंस की तरह काम कर रहा है तो उसमें ओमेगा की जो कम वाली वैल्यू है वो कॉन्वेक्स लेंस के लिए है। तो जरा देखिएगा यहां पर omega one ratio omega two, ध्यान दीजिए omega one ratio omega two equal to दिया हुआ फाइव रेशियो थ्री। तो यहां पर ओमेगा वन की वैल्यू है फाइव और ओमेगा टू की वैल्यू है थ्री। इसका मतलब कि जो दूसरी वाली वैल्यू की हम बात कर रहे हैं, ये वाली वैल्यू कॉन्वेक्स लेंस के लिए है। ये वाली वैल्यू किसके लिए है? कॉन्वेक्स लेंस के लिए। ओमेगा की कम वाली वैल्यू कॉन्वेक्स लेंस के लिए रहेगी, तभी पूरा सिस्टम कॉन्वेक्स सिस्टम की तरह काम करेगा। यानी जो ओमेगा वन है वो कॉन्केव है, ये कॉन्केव लेंस की डिस्पर्सिव पावर है ये। तो इसका मतलब ये कि जो omega one upon F one दिया हुआ है ये कॉन्केव के लिए यूज करना है, और जो omega two upon F two दिया हुआ वो कॉन्वेक्स के लिए यूज करना है। इस हिसाब से जो आंसर आएगा वो बिल्कुल करेक्ट माना जाएगा। तो omega one upon omega two equal to five by three, तो हमें एक्चुअल में कॉन्केव लेंस दिया हुआ है, कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ, ये कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ दिया हुआ है, और पहला ही लेंस हमारा कॉन्केव लेंस यानी हमें एफ वन दिया हुआ है, और कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ निगेटिव होगी तो माइनस में फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो हमें एफ वन की वैल्यू दी हुई है क्योंकि हमने यहाँ से डिसाइड कर लिया कि कम वाली जो वैल्यू होती है वो कॉन्वेक्स के लिए होती है, इसका मतलब जो ज्यादा वाली वैल्यू है वो कॉन्केव के लिए, और ज्यादा वाली वैल्यू कौन सी है, पहली वाली वैल्यू। तो इसका मतलब पहला वाला लेंस हमारा कॉन्केव लेंस था। तो F one equal to minus fifteen centimetre, और अब आपको एफ टू पता कर लेना। बस आप ये सारी वैल्यूज को इसमें रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। आप देखिए ओमेगा वन और ओमेगा टू का रेशियो है फाइव रेशियो थ्री, और यहाँ से भी अगर आप इसको सेपरेट करके ओमेगा वन और ओमेगा टू का रेशियो निकालें, या तो मैं कर ही देता हूँ। आप देखिए omega one upon omega two equal to minus Omega two upon F two, इसको आप इधर ले जाइए, इसको और इधर ले जाइए, तो आपको मिलेगा omega one upon omega two is equal to minus में F one upon F two. और अब ये omega one upon omega two का रेशियो आप यहाँ पर रख दीजिए फाइव बाई थ्री, ये माइनस एफ वन, पहला वाला लेंस कॉन्केव है तो पहला वाला लेंस कॉन्केव है तो माइनस में फिफ्टीन और अपान में ये क्या हो जाएगा एफ टू। बस आप यहाँ से सॉल्व कर लीजिए, ये हो जाएगा माइनस में थ्री, तो एक सेकेंड गड़बड़ हो गया, फार्मूले का भी इधर माइनस है, ये देखिए फार्मूले का माइनस रहेगा और एफ वन की जो वैल्यू रखेंगे वो भी माइनस में होगा, तो माइनस और माइनस मिलके प्लस हो जाएगा। तो यहाँ से आपको एफ टू की वैल्यू मिल जाएगी क्या, प्लस में नाइन सेंटीमीटर। और प्लस में नाइन सेंटीमीटर का मतलब कि जो दूसरा वाला हमारा लेंस है वो कॉन्वेक्स लेंस है जिसकी फोकल लेंथ नाइन सेंटीमीटर होगी। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर आप इस बारीकी को ध्यान नहीं देते हैं कि पूरा सिस्टम हमें एक कॉन्वेक्स सिस्टम की तरह यूज करना है और उसमें से और उसके लिए हमें कम डिस्पर्सिव पावर या कम फोकल लेंथ वाला जो लेंस होगा वो हमें कॉन्वेक्स लेंस लेना है, अगर आप ये बात को नहीं ध्यान देते हैं तो आपका ये वाला आंसर निकल के आ जाएगा और आपको लगेगा ये करेक्ट भी है। ठीक है, तो F1 और F2 में कौन कॉन्वेक्स है और कौन कॉन्केव है ये डिसाइड करने के लिए आपको याद रखना है कि अगर कुछ नहीं बोला गया है तो पूरे कॉम्बिनेशन को हमें कन्वर्जिंग लेंस की तरह, कॉन्वेक्स लेंस की तरह यूज करना है, और ये तभी पॉसिबल होगा जब कम ओमेगा या कम एफ वाली वैल्यू कॉन्वेक्स लेंस की होगी तब। तो इस रेशियो से हमने देखा कि दूसरी वाली वैल्यू ओमेगा की कम है, इसका मतलब दूसरा वाला लेंस हमारा कॉन्वेक्स था, तभी ये पूरा सिस्टम एक कन्वर्जिंग लेंस की तरह काम करेगा। ठीक है, तो ये कॉम्बिने ये आप कंडीशन याद रखें और ये बात भी याद रखें किस तरीके से ये कन्वर्जिंग या डाइवर्जिंग की तरह सिस्टम की तरह काम कर सकता है। ठीक है, यहां पर थोड़ा एक कंफ्यूजन हो सकता था इसलिए हमने इसको एक्सप्लेन कर दिया है। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए कि an achromatic combination of lenses produce. जब हम अक्रोमेटिक लेंस इस्तेमाल करते हैं, अक्रोमेटिक लेंस का मतलब एक कॉन्वेक्स और एक कॉन्केव लेंस का कॉम्बिनेशन जिनको यूज करने के बाद क्रोमेटिक Aberration की समस्या दूर हो जाए, तो ये जो सिस्टम हम यूज करते हैं वो क्या करता है, इमेजेज व्हाइट और ब्लैक बनाता है, इमेजेज कलर बनाता है, या फिर images unaffected by the variation of refractive index with the wavelength. अलग अलग वेवलेंथ की जो लाइट आ रही थी लेंस के ऊपर, अलग अलग वेवलेंथ की जो लाइट आ रही थी लेंस के ऊपर, जिनका अलग अलग पोजीशन पर इमेज बन रहा था, रेड कलर की वजह से यहां इमेज बन रहा था और वॉयलेट कलर की वजह से यहां पर इमेज बन रहा था, ये वाली समस्या ये कह रहे हैं कि दूर हो जाती है अगर हम यहां पर एक सिंगल लेंस की बजाय एक अक्रोमेटिक लेंस या लेंसेज का कॉम्बिनेशन यूज करें। और चौथा है हाईली इनलार्ज्ड इमेज। तो आपको तो पता ही है कि क्रोमेटिक Aberration की समस्या को दूर करने के लिए एक कॉन्वेक्स और एक कॉन्केव लेंस लगाते हैं और ये दोनों मिलकर के क्या करते हैं, हर एक कलर की वजह से, हर एक वेवलेंथ की वजह से जो इस ऑब्जेक्ट का इमेज बनाते हैं वो एक ही पर्टिकुलर पॉइंट पर बनाते हैं। अब यहाँ पर अलग अलग वेवलेंथ के लिए जो इनका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग अलग काम कर रहा था उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। इसका मतलब जो ऑप्शन नंबर सी है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अब हम इसके बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे हैं कि यहाँ पर वी क्यों आया, यहाँ पर आर क्यों आया, ये सारी बातें नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ, आप Supplementary lecture एक बार जरूर देखें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर में कहना है कि the angle of a prism is A and refractive index is cot A by two, the angle of minimum deviation for the prism will be. तो एंगल ऑफ प्रिज्म ए दिया हुआ है और, uh, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू की वैल्यू कितनी है, यह है कॉट ए बाई टू, और हमें पता करना है एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन यानी डेल एम की वैल्यू। तो डेल एम की वैल्यू निकालने के लिए पहले हम म्यू वाला फार्मूला यूज करें, mu equal to A sine A plus del M by two और अपान में साइन ए बाई टू, ठीक है। और इसमें आप म्यू की वैल्यू रख दीजिए और ए की जगह पर ए रख दीजिए तो आपको डेल एम की वैल्यू मिल जाएगी। तो म्यू की जगह पर रखेंगे cot A by two is equal to, और दूसरा ये हो जाएगा यहाँ पर sine, A plus del M by two upon में साइन ए बाई। देखिए जो कॉट ए बाई टू है इसको हम बोलते हैं कॉस बाई साइन, यानी cos A by two upon sine A by two इसको लिख सकते हैं। ये हुआ कॉस ए बाई टू और अपान में साइन ए बाई, और sine A by two sine A by two cancel, तो कॉस ए बाई टू बराबर साइन समथिंग सम एंगल, और दोनों को कंपेयर करना है तो आप साइन को कॉस में बदलिए या तो कॉस को साइन में। तो हम इस कॉस को साइन में बदल सकते हैं क्योंकि sine 90 minus theta equal to cos theta, तो साइन 90 का मतलब क्या, pi by two minus theta की जगह पर क्या, A by two, sine 90 minus theta equal to cos theta हो जाएगा, और इधर साइन आपका है ही पूरा A plus del M by two. अब आप आसानी से इन एंगल्स को कंपेयर कर सकते हैं क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो सेम है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में इक्वल हो जाएगा। That means pi by two minus A by two is equal to A plus del M by two, और इस टू से ये पूरा टू कैंसिल हो गया और माइनस ए को उधर ले जाइए, सॉरी इस ए को इधर ले आइए तो आपको डेल एम की वैल्यू मिल जाएगी। तो पाई और ए इधर आके माइनस होगा और ये माइनस मिलके माइनस टू ए हो जाएगा is equal to del M के, यानी एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन हो जाएगा पाई माइनस टू ए के। पाई रेडियन का मतलब 180 डिग्री होता है, तो 180 डिग्री माइनस टू ए यानी कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन था, आसान था बट हमने इसको करा दिया, प्रीवियस ईयर की वजह से इसको इतना इंपॉर्टेंस मिला है कि इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। देखिए आप, एक चीज आप नोटिस करिए कि ज़्यादातर लोग, मतलब बहुत ब्रिलियंट ब्रिलियंट लोग एग्जाम देते हैं TGT, PGT और जीआईसी का, लेकिन इवन वो आईआईटी से भी होते हैं तभी उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है, क्योंकि इसमें एक बहुत ही बारीक सी चीज़ है जो मिसिंग है, जो कम लोग इस चीज़ को एक्सेप्ट कर पाते हैं।
कुछ लोगों को ये लगता है कि हमारा लेवल बहुत ही हाई है तो हम ऐसे आसान आसान क्वेश्चंस क्यों करें, है ना, ये ईगो वाली बात आ जाती है। लेकिन आप ध्यान रखें कि TGT, PGT और जीआईसी एग्जाम की जो नीड है, जो रिक्वायरमेंट है, आपको उस कंडीशन को सेटिस्फाई करना है। आपको कितना ज्यादा आता है, आपके पास कितनी बड़ी डिग्री है, मुझे लगता है कि ये बिल्कुल मैटर नहीं करता है। इसलिए आप ध्यान रखें कि आसान आसान जो सवाल, इवन मैं भी कई बार ये क्वेश्चन यहाँ पर जो डिस्कस करता हूँ, मुझे भी लगता है कि ये इतने आसान क्वेश्चन क्या ही डिस्कस करना, लेकिन यही आपके TGT, PGT, जीआईसी के एग्जाम में आने वाले क्वेश्चंस हैं, तो उनको इंपॉर्टेंस देना पड़ेगा, उनको समझना पड़ेगा और उनकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी ताकि हमारा स्पीड एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा बने और हम कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को कर पाए। ठीक है, तो कई बार मैं भी इतने आसान आसान क्वेश्चंस रहते हैं कि मुझे भी थोड़ी सी इरिटेटिंग लगती है कि ये क्या ही छोटे बच्चों वाले टॉपिक को यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन वो नीड है, वो ज़रूरत है, वो करना पड़ेगा, वो आपको भी करना चाहिए। ये नहीं सोचना चाहिए कि ये इतना आसान आसान क्वेश्चन को डिस्कस करने का क्या ही मतलब है। तो वो प्रीवियस ईयर में आया था तो मैंने इसलिए रखा है कि आपको पता चले कि ये ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए इस टॉपिक से। ठीक है, मुश्किल भी थोड़े से है, थोड़े बहुत मुश्किल भी क्वेश्चन है। जैसे इस क्वेश्चन को आप देख लीजिए, करें कि एक दूसरे से डी दूरी पर रखे F1 और F2 focus दूरी वाले उत्तल लेंसों में वर्ण विपथन व गोलीय विपथन दोनों न्यूनतम है, तो F1 और F2 का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, दो कॉन्वेक्स लेंस की बात चल रही है और दोनों कॉन्वेक्स लेंस एक दूसरे से डी डिस्टेंस पर रखे हुए हैं और कह रहे हैं कि इस कंडीशन में इनका Chromatic Aberration भी मिनिमम है और Spherical Aberration भी मिनिमम है, तो आपको बताना है F1 और F2 का रेशियो क्या होगा। ठीक है, देखिए ये दो कॉन्वेक्स लेंस है और इनके बीच का डिस्टेंस d। तो आप ध्यान रखें कि Chromatic Aberration, Chromatic Aberration के केस में ये कंडीशन सेटिस्फाई होता है omega one upon F one plus omega two upon F two बराबर जीरो। लेकिन ये ध्यान रखिए कि ये फार्मूला तब यूज होता है जब दोनों के दोनों लेंस एक दूसरे के साथ कंबाइंड होते हैं, और दोनों के दोनों लेंस जब कंबाइंड होते हैं तो उसमें एक होता है कॉन्वेक्स और दूसरा होता है कॉन्केव। ध्यान दीजिएगा, एक होता है कॉन्वेक्स और दूसरा होता है कॉन्केव, तभी ये कंडीशन सेटिस्फाई होगी। अगर दोनों के दोनों आप कॉन्वेक्स लेंस ले लेंगे तो ये, ये तो पॉजिटिव होता है, ये भी पॉजिटिव होता है, और दोनों लेंस अगर कॉन्केव कॉन्वेक्स हो जाएं तो ये भी पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये पूरा कॉम्बिनेशन कभी भी जीरो नहीं हो पाएगा। यानी अगर हम दो लेंसेज को कंबाइन करके आपस में रखे हुए हैं तो ये जरूरी है कि उसमें से एक लेंस कॉन्वेक्स हो और एक लेंस कॉन्केव हो, तभी वो अक्रोमेटिज्म की इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, तभी उसमें Chromatic Aberration की समस्या दूर होगी। लेकिन अगर दो लेंस एक दूसरे से सेपरेटेड हैं, उनके बीच में कुछ डिस्टेंस है, तो ऐसे में यह जरूरी नहीं है कि उसमें से एक कॉन्वेक्स और दूसरा कॉन्केव, ये बिल्कुल जरूरी नहीं। और ऐसे कंडीशन में ये दोनों लेंसेज का कॉम्बिनेशन, दोनों कॉन्वेक्स लेंसेज का भी कॉम्बिनेशन Chromatic Aberration को काफी हद तक कम कर देता है और एक पर्टिकुलर पोजीशन पर, एक पर्टिकुलर सेपरेशन पर ये Chromatic Aberration को मिनिमम करता है। उस सेपरेशन के लिए हमारे पास एक फार्मूला है Chromatic Aberration के लिए D is equal to omega one F two plus omega two F one और अपान में omega one plus omega two. ये कंडीशन हम इस केस में यूज करेंगे और ये कंडीशन जब हम यूज कर रहे हैं उसमें तो एक हमारा कॉन्वेक्स लेंस है और दूसरा हमारा कॉन्केव लेंस है। एकदम क्लियर है, ये बात होनी चाहिए तभी ये कंडीशन सेटिस्फाइड होगी, ठीक है। और इस कंडीशन में अगर आप इसको एज अ लेंस यूज कर रहे हैं इस पूरे कॉम्बिनेशन को, तो आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि ओमेगा वन और ओमेगा टू दोनों आपस में इक्वल नहीं होने चाहिए। दोनों एक कॉन्वेक्स और कॉन्केव लेंस आपका सेम मटेरियल का नहीं होना चाहिए। अगर सेम मटेरियल होगा तो सेम मटेरियल की वजह से क्या होगा, ये दोनों वैल्यू सेम हो जाएंगी और ये उधर चला जाएगा, आपको मिलेगा one upon F one plus one upon F two equal to zero. इसका मतलब वन अपान कैपिटल एफ बराबर जीरो, यानी एफ बराबर हो जाएगा इनफाइनाइट, और एफ बराबर इनफाइनाइट का मतलब ये पूरा कॉम्बिनेशन लेंस की तरह नहीं बल्कि ग्लास प्लेट की तरह काम करने लगेगा, ठीक है। तो ये हमारी समस्या का समाधान नहीं कर पाएगा। तो ये कंडीशन यहां पर ऐसे यूज होता है, एक कॉन्वेक्स होता है एक कॉन्केव होता है। और दूसरी बात ये कि दोनों का मटेरियल सेम नहीं होना चाहिए। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है प्रीवियस ईयर में कि दोनों लेंस अगर सेम मटेरियल के हो जाए तो क्या हो जाएगा। तो दोनों लेंस अगर सेम मटेरियल के हो जाएंगे तो ये पूरा कॉम्बिनेशन लेंस की तरह नहीं बल्कि ग्लास प्लेट की तरह काम करने लगेगा, ठीक है। एक तो ये हो गया। लेकिन अगर सेपरेशन वाली बात है तो हमारे पास Chromatic Aberration को मिनिमाइज करने की ये कंडीशन है कि सेपरेशन की जो वैल्यू होनी चाहिए वो इतनी होनी चाहिए। और इस वाले कंडीशन में हम ओमेगा वन और ओमेगा टू सेम भी ले सकते हैं, दोनों लेंस हमारे सेम मटेरियल के हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है। ओमेगा वन और ओमेगा टू की जगह पर ओमेगा रख देंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा डी इक्वल टू क्या, F one plus F two और अपान में टू। यानी कि अगर डी डिस्टेंस पर दो लेंस का कॉम्बिनेशन यूज करके हम Chromatic Aberration को मिनिमम करना चाहें तो उसकी ये कंडीशन है हमारे पास। और अगर एक कॉन्वेक्स और एक कॉन्केव लेंस को यूज करके एक अक्रोमेटिक अक्रोमेटिक सिस्टम बनाना चाहें तो उसके लिए ये कंडीशन है हमारे पास। इस वाली कंडीशन में ये वाली बात ध्यान रखनी है, इसमें ये भी वाली बात भी याद रखनी कि इसमें ये पॉसिबल है लेकिन इसमें ये पॉसिबल नहीं। अगर ऐसा आप इसमें ये वाली बात लागू करेंगे तो ये हो जाएगा, जो कि Chromatic Aberration की समस्या को दूर नहीं कर सकता, ठीक है। तो Chromatic Aberration इसके लिए मिनिमाइज करने की ये कंडीशन हो गई, ठीक है। Chromatic Aberration को मिनिमाइज करने की ये कंडीशन है। बाकी Chromatic Aberration को कैलकुलेट, लॉन्गिट्यूडनल Chromatic Aberration को कैलकुलेट करने का फार्मूला हमारे पास ये है, F R minus F V equal to omega F Y, ये फार्मूला इसका। बाकी इसको मिनिमाइज करने का ये कंडीशन हो गया इस यहाँ पर। और इसी तरह से Spherical Aberration की बात करें, Spherical Aberration को मिनिमाइज करने की कंडीशन है D equal to F one minus F two, मतलब इनके बीच की जो गैपिंग होनी चाहिए वो दोनों लेंसेज की फोकल लेंथ के डिफरेंस के बराबर होना चाहिए। तो ये Spherical Aberration के Spherical Aberration को मिनिमाइज करने की कंडीशन है।
ठीक है, इसकी ये कंडीशन है, इसकी ये कंडीशन। बाकी अगर Chromatic Aberration की बात करें तो ये फोकल लेंथ के डिफरेंस के बराबर equal to omega into F Y के बराबर है। और इसकी अगर बात करें Spherical Aberration, तो Spherical Aberration फोकल लेंथ के थर्ड पावर के रेसिप्रोकल होता है, आ, मतलब वन अपान एफ पावर थ्री के प्रोपोर्शनल होता है आपका Spherical Aberration, ठीक है ना। I think supplementary lecture में एक मिस्टेक हुआ है, हमने इसको एक्चुअल में ये ऊपर ले जाएंगे तो ये बनेगा एफ पावर माइनस थ्री, शायद हमने उसमें माइनस लगाना हम भूल गए हैं, तो आप वो ध्यान रखिएगा। यहाँ माइनस एफ थ्री बोलिए या वन अपान एफ पावर थ्री बोलिए, ठीक है। तो ये मिनिमाइज करने की कंडीशन हो गई और ये इसकी वैल्यू को किसके ऊपर डिपेंड करता है, कैसे डिपेंड करता है ये। तो इस सवाल की अगर बात करें एफ वन और एफ टू दोनों का रेशियो हमें चाहिए, तो ये दोनों कंडीशन यहाँ पर होल्ड कर रही हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो आपको एफ वन और एफ टू का रेशियो चाहिए, तो आपको इन दोनों कंडीशन को आपस में देखिए, डी की वैल्यू, यही डी की वैल्यू Chromatic Aberration के लिए, यही डी की वैल्यू आपकी Spherical Aberration के लिए, दोनों आपस में इक्वल कर दीजिए, क्योंकि उसी कंडीशन में रखा हुआ है। इसी जितना डी की वैल्यू ये आ रही है वही डी की ये भी वैल्यू आएगी, तभी तो दोनों की वैल्यू मिनिमाइज होगी। यहाँ पर इज इक्वल टू हो जाएगा F one minus F two. Solve कर लीजिए इसको आप, F one plus F two is equal to ये हो जाएगा टू एफ वन और माइनस में टू एफ टू, और ये इधर चला जाएगा, ये इधर चला जाएगा, तो आपको मिलेगा three F two is equal to, ये माइनस होकर के बन जाएगा एफ वन, तो F one upon F two निकालेंगे तो थ्री अपान वन आ जाएगा, यानी F one upon F two is equal to three upon one, यानी थ्री रेशियो वन। तो अगर आप चाहते हैं कि दोनों कॉन्वेक्स लेंसेज को डी डिस्टेंस पर रखकर Chromatic Aberration और Spherical Aberration दोनों को मिनिमाइज करें, तो इन दोनों के लेंसेज का जो रेशियो होना चाहिए वो इस तरह का होना चाहिए। और ऐसी कंडीशन में ये ये जो डिस्टेंस है वो इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई करेगा, इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई करेगा, दोनों चीजें रिड्यूस हो जाएंगे। तो आंसर नंबर जो बी है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कई बार तो आप देखिएगा प्रीवियस ईयर में, जो कि हमने क्वेश्चन यहां पर नहीं लिया है, कई बार तीन से चार बार यही क्वेश्चन सीधे सीधे पूछे गए हैं। Chromatic Aberration और Spherical Aberration को मिनिमाइज रखने के लिए, मिनिमम रखने के लिए दो लेंसेज के बीच का डिस्टेंस कितना होना चाहिए। तो सिर्फ और सिर्फ आपको ये कंडीशन याद रखना है अच्छे तरीके से, ये कंडीशन Spherical का है और ये कंडीशन Chromatic का है। सिर्फ यही क्वेश्चन कम से कम पांच से छह बार पूछा जा चुका है अभी तक। बाकी वो यहां पर आ गया, इसी सवाल के अंदर आ गया, इसलिए हमने वो सवाल अलग से नहीं लिया हुआ। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें कह रहे हैं कि the angular dispersion for a lens is zero point zero one seven eight and deviation for yellow light is zero point five one seven zero, then the dispersive power of lens is. ठीक है, तो ये आपको दिया हुआ एंगुलर डिस्पर्सन यानी कि कोणीय विक्षेपण, एंगुलर डिस्पर्सन यानी कि कोणीय विक्षेपण। और इसका मतलब क्या होता है कि जब हम प्रिज्म के ऊपर लाइट को इंसिडेंट करते हैं, व्हाइट लाइट को इंसिडेंट करते हैं, तो ये प्रिज्म का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है वो अलग अलग कलर के लिए अलग अलग काम करता है, ये आपको पता है। Mu V is greater than mu R, ऐसे हम याद करते हैं। हाईएस्ट काम करेगा वायलेट के लिए और लोएस्ट काम करेगा रेड के लिए। और फिर हमारे पास थिन प्रिज्म के लिए एक फार्मूला है, mu equal to sorry del equal to del equal to mu minus one into में ए। इस फार्मूले से हमें पता चलता है कि जिसके लिए इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा उसका डेविएशन उतना ही ज्यादा होगा। यानी वायलेट कलर के लिए अगर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हाईएस्ट है तो वायलेट कलर का ये डेविएशन भी हाईएस्ट रखेगा, ठीक है, वायलेट कलर का ये डेविएशन भी हाईएस्ट करेगा। तो आप कह सकते हैं कि इसी तरह से इसी पैटर्न, इस फार्मूले से और इससे हम बता सकते हैं del V is greater than del R के, ठीक। तो इससे होता क्या है कि वायलेट कलर सबसे ज्यादा डेविएट होती है और रेड कलर सबसे कम डेविएट होती है। इस वायलेट कलर और रेड कलर का जो डेविएशन है, ये डायरेक्शन है इसका, ये जो इसका डेविएशन है इसके ओरिजिनल पाथ से, और ये जो इसका डेविएशन है, इन दोनों के बीच की जो गैपिंग आती है इसी को हम बोलते हैं एंगुलर डिस्पर्सन थीटा। और ये जो थीटा की वैल्यू होती है वो आपका ये जो डेविएशन है वायलेट कलर का और ये जो डेविएशन है आपका रेड कलर का, इनका जब हम डिफरेंस करते हैं तो ये वाला जो एंगल निकल के आता है थीटा, उसी को हम बोलते हैं theta equal to del V minus del R. इसी का नाम है एंगुलर डिस्पर्सन या कोणीय विक्षेपण। तो angular dispersion theta is equal to del V violet colour का डेविएशन माइनस रेड कलर का डेविएशन, और इसकी वैल्यू कितनी गिवन है zero point zero point zero one seven eight, ठीक है। और दूसरा क्या दिया हुआ है, and deviation for yellow light, yellow light का जो डेविएशन है यानी कि डेल वाई की वैल्यू गिवन है zero point five one seven four. ध्यान दीजिएगा ये पूरी वैल्यू इस डिफरेंस के बराबर है, इसी डिफरेंस का नाम है एंगुलर डिस्पर्सन या कोणीय विक्षेपण। और येलो कलर के लिए डेविएशन दिया हुआ है और आपसे डिस्पर्सिव पावर इसका पूछ रहे हैं, ठीक है। तो इसका जो डिस्पर्सिव पावर होता है, इसका जो डिस्पर्सिव पावर होता है, इस डिस्पर्सिव पावर का एक फार्मूला है omega is equal to omega omega equal to theta upon में डेल वाई, मतलब एंगुलर डिस्पर्सन अपान में येलो लाइट का डेविएशन, और इसकी जगह पर आप लिखेंगे डेल वी माइनस में डेल आर और अपान में डेल वाई। और डेल वी और यहां से देखिए आप, यहां से आप डेल वी और डेल आर की वैल्यू रखेंगे, यहां से डेल वाई के लिए वैल्यू रखेंगे तो क्या आ जाएगा, ये हो जाएगा आपका mu V minus one into A, फिर माइनस इस रेड के लिए लिखेंगे आप क्या, mu R minus one into A, और अपान में इसके लिए लिखेंगे क्या, म्यू आर माइनस में वन इंटू में ए। हर जगह से ए को कॉमन लेके कैंसिल कर देंगे, और ये माइनस यहां से देखिए माइनस और माइनस प्लस, तो ये प्लस वन और ये माइनस वन भी कैंसिल, तो mu V minus mu R बचेगा, यानी ये हो गया म्यू वी माइनस में म्यू आर और अपान में हो जाएगा म्यू वाई माइनस में।
वन। तो डिस्पर्सिव पावर को कैलकुलेट करने के लिए आप ये फार्मूला रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का यूज कर सकते हैं, आप ये फार्मूला एंगुलर डिस्पर्सन और डेविएशन का यूज कर सकते हैं, या आप ये फार्मूला सिर्फ और सिर्फ डेविएशन का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस सवाल में हमें ये पूरी वैल्यू गिवन है, या कह लीजिए थीटा गिवन है और डेल वाई गिवन है, तो हमें इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, हम यहीं से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर इसकी वैल्यू रख देंगे जीरो पॉइंट कितना है ये zero point zero one seven eight और अपान में डेल वाई की वैल्यू है zero point five one seven zero के, और आप इसको डिवाइड कर दीजिएगा तो डिवाइड करने के बाद आता है zero point zero three four four two करके कुछ आएगा, तो यहाँ से आपका सीधे सीधे आंसर मिल, मिल जाएगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। लेकिन आपको ये करना पड़ेगा, मैंने सीधे लिख दिया हुआ है क्योंकि टाइम लगेगा इसमें। और दूसरा ये है कि ऑप्शन को ध्यान से देखें तो बहुत बारीक सा डिफरेंस है, ये पॉइंट जीरो थ्री थ्री है और ये पॉइंट जीरो थ्री फोर है और ये पॉइंट जीरो थ्री वन है और ये पॉइंट जीरो थ्री फाइव है, इतना बारीक डिफरेंस है। ठीक है, तो यहां तक कुछ नहीं था, लेकिन इसके बाद ये जो टाइम लेगा ना, वही टाइम आपको थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा स्पीड और उसको बचाना पड़ेगा। तो यहाँ पर फिलहाल ये आंसर करेक्ट है, लेकिन इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं और इस तरह के ऑप्शंस दिए जाते हैं। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। कह रहे हैं कि two lenses have dispersive powers in the ratio two ratio three. These glasses are used to make achromatic lens of focal length 20 centimeter. The focal length of the two lenses are, ठीक है, यानी आपको ओमेगा वन और ओमेगा टू का रेशियो दिया हुआ है, डिस्पर्सिव पावर ओमेगा वन और ओमेगा टू का रेशियो दिया हुआ है, ये है आपका टू रेशियो थ्री। अब ये जो ओमेगा वन और ओमेगा टू का रेशियो दिया हुआ है, इसमें से पहला वाला लेंस हमारा कॉन्वेक्स है या फिर दूसरा वाला लेंस हमारा कॉन्वेक्स है, ये डिसाइड करने का तरीका हमने आपको पीछे बता दिया कि हमें ओवरऑल अगर पूरे कॉम्बिनेशन को एक कॉन्वेक्स लेंस की तरह यूज करना है, जो कि इन जनरल वही होता है अगर कुछ नहीं बोला गया, तो हमें पूरे अक्रोमेटिक लेंस को एक कॉन्वेक्स लेंस की तरह अगर यूज करना है तो इसमें हमें ओमेगा उसको लेना पड़ेगा जिस कॉन्वेक्स लेंस उसको लेना पड़ेगा जिसके लिए ओमेगा की वैल्यू या एफ की वैल्यू कम है। तो यहाँ पिछले वाले सवाल में क्या था, ओमेगा टू वाली जो वैल्यू थी वो कम थी, उसको हमने कॉन्वेक्स लिया था। यहां पर ओमेगा वन वाली वैल्यू कम है, इसका मतलब पहला वाला जो लेंस हमारा है वो कॉन्वेक्स हो जाएगा और दूसरा वाला लेंस हमारा कॉन्केव हो जाएगा। अब ये पूरा लेंसेज का जो दोनों का कॉम्बिनेशन है, अब ये पूरा का पूरा अक्रोमेटिक लेंस एक कॉन्वेक्स लेंस की तरह काम करेगा, जिसका फोकल लेंथ इस क्वेश्चन में दिया हुआ है ट्वेंटी सेंटीमीटर। ठीक है, बस इतना ही आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन से लेंस को कॉन्वेक्स लेना है और कौन से लेंस को कॉन्केव। अगर आप इसको अल्टरनेट करेंगे, इसको चेंज करेंगे तो आपका आंसर भी चेंज हो जाएगा और उसमें से एक आंसर आपका गलत होगा। तो वही केस आप लीजिएगा जिस केस में आपके ओमेगा की वैल्यू कम है उसको कॉन्वेक्स ले लीजिएगा, दूसरा वाला कॉन्केव हो जाएगा। ठीक है ना, तब जाकर के पूरा लेंस आपका एक कॉन्वेक्स लेंस की तरह काम करेगा। तो यहाँ पर यही बात है कि आपको कंबाइंड लेंस का focal length F equal to दिया हुआ है, प्लस में ये हो जाएगा ट्वेंटी सेंटीमीटर क्योंकि कॉन्वेक्स की तरह यूज करना होता है।
और ओमेगा वन ओमेगा टू का रेशियो दिया हुआ है, इसके अलावा और कुछ नहीं दिया हुआ है। आपको दोनों लेंसेज यानी F1 और F2 दोनों पता करना है। पहले लेंस की फोकल लेंथ F1, दूसरे लेंस F2 की फोकल लेंथ, कॉन्केव लेंस की फोकल लेंथ F2 पता करनी है। तो अगर पहला लेंस कॉन्वेक्स है तो ये प्लस में आएगा, दूसरा लेंस कॉन्केव है तो ये माइनस में आएगा। अगर आप ऑप्शन से ध्यान से देखें तो दो ऑप्शन आपको कंफ्यूज करेंगे। एक तो यहाँ पर गलती हो गई हमसे, ये नहीं है, ये नहीं है। दो क्या तीन ऑप्शन ऐसे हैं जिसमें F1 पॉजिटिव है और F2 निगेटिव है, F1 पॉजिटिव है, F2 निगेटिव है, F1 पॉजिटिव और F2 निगेटिव है। तो इन्हीं तीनों में से कोई एक आंसर करेक्ट होगा। ये वाला आंसर तो नहीं करेक्ट हो सकता जिसमें F1 निगेटिव है और F2 पॉजिटिव है, क्योंकि हमने डिसाइड कर लिया कि पहला लेंस हमारा कॉन्वेक्स है तो पहले लेंस कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ पॉजिटिव आएगी, तो ये नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये देखिए कैपिटल एफ का मतलब क्या, ये है आपका one upon F one plus में वन अपान एफ टू, इसकी वैल्यू है जिसको हम वन अपान कैपिटल एफ बोलते हैं, इसकी जगह पर ट्वेंटी रखना है तो ये लिखेंगे आप वन अपान ट्वेंटी, ये कंडीशन है। और यहाँ से अक्रोमेटिक लेंस के लिए जो हमारे पास दूसरा कंडीशन है omega one upon F one plus omega two upon में F two is equal to zero, आप यहाँ से लिख सकते हैं omega one upon omega two is equal to minus में F one upon F two, और ये वाली वैल्यू आप रख दीजिए टू बाई थ्री, तो two by three equal to minus में F one upon F two, यानी अगर इस माइनस को हटा दें ये प्लस हो जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, यानी हमें F one upon F two की वैल्यू मिल गई माइनस में टू बाई थ्री। तो हम क्या करेंगे इस वाली कंडीशन में, ये जो हमें पता है one upon F one plus one upon F two equal to one upon twenty, इसको हम F one upon F two बनाना चाहते हैं तो एफ वन से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो इसमें मल्टीप्लाई करेंगे ये बन जाएगा वन और यहाँ आ जाएगा प्लस में F one upon F two, और इस साइड क्या मिलेगा, यहाँ मिल जाएगा एफ वन अपान में ट्वेंटी, और आप F one upon F two की जो वैल्यू निकाले हैं माइनस में टू बाई थ्री यहाँ पर रख दीजिए, तो आपको मिल जाएगा वन माइनस में two by three is equal to F one upon में ट्वेंटी, यहाँ से आ जाएगा वन अपान थ्री, तो one upon three equal to F one upon twenty, तो एफ वन इक्वल टू हो जाएगा twenty upon three, F one equal to हो जाएगा ट्वेंटी अपान में थ्री, और डिवाइड कर दीजिए तो सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स, यानी कि आप इसको सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन बोल सकते हैं। यानी एफ वन की वैल्यू जो होगी वो हो जाएगी सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, और कोई भी दो ऑप्शन नहीं है ऐसे, इसका मतलब ये श्योर हो गया कि आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। बाकी आपने एफ वन निकाल लिया है, आप यहाँ पर रख दीजिए, आपको एफ टू भी मिल जाएगा। देखिए माइनस में two by three is equal to F one की वैल्यू है ये ट्वेंटी अपान थ्री, इसको रखेंगे, ठीक है, यहाँ पर रखेंगे ट्वेंटी अपान में थ्री, और साथ में क्या है एफ टू, ठीक। तो यहाँ से आप इसको सॉल्व कर लीजिए, थ्री से ये थ्री कैंसिल हो जाएगा और एफ टू इधर ले जाइएगा, माइनस टू को इधर ले आएगा, तो एफ टू इक्वल टू हो जाएगा ये माइनस में ट्वेंटी और अपान में टू इज इक्वल टू माइनस में टेन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर एफ वन और एफ टू की जो वैल्यूज आई उससे भी ये कंफर्म हो गया कि हमारा एफ टू जो है वो माइनस में आया यानी कॉन्केव लेंस है, और एफ वन हमारा पॉजिटिव आया है यानी कि ये कॉन्वेक्स लेंस है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो, ठीक है।
तो जब भी आपको ये वाली कंडीशन यूज करनी हो, बस एक ही बात का आप ध्यान रखेंगे कि पूरा पूरा हमारा ये जो अक्रोमेटिक लेंस है, हमें इस पूरे लेंस को एज अ कॉन्वेक्स लेंस या कन्वर्जिंग लेंस यूज करना है। अगर कुछ नहीं बोला गया है तब। अगर स्पेसिफिकली इन्होंने बोल दिया कि हमें पूरा अक्रोमेटिक लेंस एक कॉन्केव लेंस या डाइवर्जिंग लेंस की तरह यूज करना है, तब फिर आपको वो बात माननी पड़ेगी, ठीक है। और वैसे केस में फिर जो भी कहानी हम बता रहे हैं वो उल्टी हो जाएगी। तो अगर हमें ओवरऑल इसको कॉन्वेक्स लेंस की तरह यूज करना है तो हमें किसको, पहले वाले को कॉन्वेक्स लेना चाहिए कि दूसरे वाले को, तो डिपेंड करता है किसमें ओमेगा या एफ की वैल्यू कम है। जिसमें भी ओमेगा या एफ की वैल्यू कम है वही आपका कॉन्वेक्स लेंस बन जाएगा। इसमें देखिए पहले ही वाली वैल्यू जो है थी वो कम थी, इसका मतलब पहला ही लेंस कॉन्वेक्स होगा। पिछले वाले सवाल में दूसरी वाली वैल्यू कम थी तो दूसरा वाला हमारा कॉन्वेक्स था, पहला वाला हमारा कॉन्केव था, ठीक है। चलिए तो ये हो गया। अगला सवाल देखते हैं, question number eight. Question number eight में कह रहे हैं कि the focal length of a converging lens is measured by violet, green and red colours as F V, F G and F R respectively, then इसमें से कौन सा रिलेशन करेक्ट होगा। एक कॉन्वेक्स लेंस है, इसके ऊपर आपने अलग अलग कलर की लाइट डाली है। कौन कौन से कलर की लाइट है? वायलेट है, ग्रीन है और वायलेट है, ग्रीन है और रेड है। तो इस लेंस की जो फोकल लेंथ होगी वो अलग अलग कलर्स के लिए, उसका सिंबल है F V, F R, F G. तो आपको बताना है इसमें से कौन सा रिलेशन करेक्ट होगा, ठीक है। सबसे पहले हम इस बात की यहां पर डिस्कस कर लेते हैं। म्यू इक्वल टू होता है A plus B by lambda square, या इसको आगे बढ़ाए तो C by lambda by four, इसको हम बोलते हैं कॉसी फार्मूला। हम सिर्फ दो स्टेप तक इसको यूज करते हैं। तो mu equal to A plus B by lambda square से पता है हमें कि जिस कलर के लिए वेवलेंथ जितना ज्यादा उसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतना कम, और जिसके लिए वेवलेंथ जितना कम उसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतना ज्यादा। तो इस हिसाब से अगर हम बात करें तो जो व्हाइट लाइट का स्पेक्ट्रम मिलता है, जिसमें हम विबग्योर की बात करते हैं, विबग्योर सेवन कलर्स की बात करते हैं व्हाइट लाइट में, जबकि इनफाइनाइट कलर्स होते हैं। तो इसमें सबसे कम वेवलेंथ होता है वायलेट का और सबसे ज्यादा वेवलेंथ होता है रेड का, बीच में इसी में ग्रीन भी आ जाएगा। तो यानी आप कह सकते हैं वायलेट के लिए वेवलेंथ की बात करें, ग्रीन के लिए बात करें और रेड के लिए बात करें तो सबसे ज्यादा ये है, उससे कम ये है और सबसे कम ये। और यहां पर देखिए जिसके लिए वेवलेंथ जितना ज्यादा है उसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स उतना कम है। तो इसका मतलब कि अगर हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के लिए यही सेम रिलेशन लिखना चाहें, यानी mu V, mu R, mu G और म्यू आर, तो यही रिलेशन उल्टा हो जाएगा, क्योंकि यहां पर उल्टा रिलेशन है। जिसके लिए हाईएस्ट लैम्डा उसके लिए लोवेस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जिसके लिए लोवेस्ट लैम्डा उसके लिए हाईएस्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, बीच में आ गया आपका जी। और अब इसके बाद हम इस लेंस के लिए लेंस मेकर फार्मूला यूज करेंगे, one upon F is equal to mu minus one और ब्रैकेट में आएगा one upon R one minus one upon R two के। तो इस फार्मूले से हमें क्या पता चल रहा है, इस फार्मूले से हमें यह पता चल रहा है कि जिसके लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज्यादा होगा उसके लिए फोकल लेंथ उतना कम होगा। जिस कलर के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जितना ज्यादा होगा उसके लिए फोकल लेंथ उतना कम होगा। तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे ज्यादा था वायलेट कलर के लिए, इसका मतलब फोकल लेंथ सबसे कम होगा वायलेट कलर के लिए। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सबसे कम था आपका इस कलर के लिए, रेड कलर के लिए, तो यहाँ यानी कि फोकल लेंथ सबसे ज्यादा होगा रेड कलर के लिए, तो यानी एफ आर सबसे ज्यादा, और बीच में आ गया आपका कौन, बीच में आपका आ जाएगा ग्रीन। तो बस यही एनालिसिस था, आपको कॉसी फार्मूला, आपको लेंस मेकर फार्मूला, बस इतना ध्यान रखना। इसके बेसिस पर आप बता सकते हैं कि इस लेंस के ऊपर अगर आप रेड कलर की लाइट को डालेंगे तो वो सबसे ज्यादा ज्यादा दूर जाएगी पैरेलल लाइट फोकस के ऊपर, और ग्रीन उसके पहले ही आ जाएगी, और जो आपकी वायलेट कलर है वो उससे भी पहले ही आ जाएगी। और इसी वजह से लेंसेज के ऊपर जब व्हाइट लाइट से कोई भी इमेज बनाने की कोशिश करते हैं तो उसमें ये अलग-अलग कलर की वजह से अलग-अलग जगह पर लाइट बनती है, इसी को बोलते हैं Chromatic Aberration. और इसी को दूर करने के लिए अक्रोमेटिक लेंस का कॉम्बिनेशन यूज किया जाता है। ठीक है, तो इसमें से कोई रिलेशन आपको मिल जाएगा, एफ आर सबसे ज्यादा है तो F R is greater than F R is greater than F V, यही करेक्ट रिलेशन है। ठीक है, इसके अलावा आप तीनों देख लीजिए गलत है, बराबर तो बिल्कुल नहीं हो सकते, और वायलेट का ज्यादा बोल रहे हैं, रेड का कम बोल रहे हैं, उल्टा है, ये गलत बोल रहे हैं, और ग्रीन का ज्यादा बोल रहे हैं, रेड का कम बोल रहे हैं, उसी पैटर्न में आप देखिए ग्रीन भी तो रेड से कम ही है, तो ये भी नहीं हो सकता। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अगला question, question number nine. Question number nine में कह रहे हैं कि a combination is made of two lenses of focal length F one and F two and dispersive powers omega one and omega two respectively, the combination will be achromatic if. ठीक है, कॉम्बिनेशन यूज किया गया है जिसकी फोकल लेंथ एफ वन और एफ टू है और उनका डिस्पर्सिव पावर ओमेगा वन और ओमेगा टू है, तो जो कॉम्बिनेशन यूज किया गया है अक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन, मतलब दोनों को चिपका के जो लेंस यूज किया गया है वो इस वो कब लागू होगा, इसमें से मतलब कौन सी कंडीशन में वो सेटिस्फाइड होगा कंडीशन। तो आपको पता है कंडीशन यही है कि omega one upon omega two plus sorry omega one upon F one plus omega two upon F two is equal to अगर जीरो है तो ये है कंडीशन ऑफ अक्रोमेटिज्म। तो इसमें से आप देख लीजिए कौन सी वैल्यू है जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रही है, left hand side right hand side के बराबर आ रहा है। आप देखिए ये वैल्यू बराबर जीरो के तभी आएगी जब इसमें एक वैल्यू पॉजिटिव हो और एक वैल्यू निगेटिव हो। तो एक तो बात यहाँ पर श्योर है, आपको इसमें से वही ऑप्शन लेना होगा जिसमें एक पॉजिटिव वैल्यू होगी और एक निगेटिव, और ऐसा सिर्फ एक ऑप्शन दिया हुआ है, और भी ऑप्शन दे सकते थे लेकिन ऐसा सिर्फ एक ऑप्शन दिया हुआ है। अब इसमें आपको सोचना भी नहीं, ये तो आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। ये भी हो सकता था कि ऐसा वाला एक और ऑप्शन दे देते और दोनों में माइनस लगा देते, या इस वाले में माइनस लगा देते, इस वाले में प्लस लगा देते, ये चीजें हो सकती थी। बट यहाँ पर आप देख लीजिए ओमेगा वन की जगह पर अगर हम टू ओमेगा टू रख दें, टू ओमेगा टू और एफ वन की जगह पर अगर हम माइनस में टू एफ टू रख दें, माइनस में टू एफ टू और आगे प्लस में ओमेगा टू और अपान में एफ टू, तो ये जीरो के बराबर आना चाहिए, आएगा भी, इससे ये कैंसिल हो गया, ये माइनस के ऊपर ले जाइए तो माइनस में ओमेगा टू अपान में एफ टू और ये प्लस में इधर था ही ओमेगा टू अपान एफ टू, तो जो चीज़ प्लस में है और माइनस में है सेम चीज़ ऐड होकर के क्या आ गई, जीरो आ गई। तो इसलिए आंसर नंबर सी करेक्ट हो गया। ऑप्शन इन्होंने आसान बनाया था और कठिन ऑप्शन हो सकते थे, तो ऐसे में आपको हो सकता है थोड़ा सा ध्यान से देखना होता किसकी किसकी वैल्यू रखने पर यह कंडीशन सेटिस्फाई होगी और किसमें नहीं होगी। ठीक, अगला क्वेश्चन नंबर टेन। क्वेश्चन नंबर टेन में कह रहे हैं कि a ray of light suffers minimum deviation when incident on a 60 degree prism. 60 degree prism का मतलब 60 डिग्री प्रिज्म एंगल वाले प्रिज्म के ऊपर लाइट इंसिडेंस होती है और उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है रूट टू, तो आपको बताना है एंगल ऑफ इंसिडेंस आई की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, तो प्रिज्म एंगल जिसको हम रिफ्रैक्टिंग एंगल भी बोलते हैं कई जगहों पर, 60 डिग्री दिया हुआ है और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू की वैल्यू है रूट टू। हमें एंगल ऑफ इंसिडेंस आई की वैल्यू बतानी है और कंडीशन कौन सा है हमारा, कंडीशन है एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन का कंडीशन। तो मिनिमम डेविएशन के कंडीशन में आपको पता है आई इक्वल टू होता है ए प्लस डेल एम अपान में टू और, और आर इक्वल टू होता है ए अपान में टू, मिनिमम डेविएशन की कंडीशन में। और इन दोनों को मिलाकर के अगर हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के साथ रिलेट करना चाहें तो फार्मूला है म्यू इक्वल टू साइन, यहाँ पर हम लिखेंगे A plus del M upon two, ये पूरा आई, और अपान में साइन ए अपान। अब देखिए इस सवाल में आपको सीधे सीधे सिर्फ और सिर्फ आई की वैल्यू पता करनी है। आई की वैल्यू पता करने का मतलब हमें इस पूरे टर्म की वैल्यू पता करनी है। तो हमें क्या करना है, इस वाले टर्म को ओपन नहीं करना है, इसमें हमें ए की वैल्यू वैल्यू नहीं रखनी है क्योंकि हमें ये पूरी चीज चाहिए, ये पूरी चीज। ठीक है, तो इसको एज इट इज रहने दीजिए। हम ए की वैल्यू यहाँ से रखेंगे, हम म्यू की वैल्यू रखेंगे और कंपेयर करेंगे तो हमें इस पूरे टर्म की वैल्यू जो कि एक्चुअल में आई है, एंगल ऑफ इंसिडेंस है, वो निकल जाएगा। तो यहाँ पर रख दीजिए root two is equal to ये साइन, बल्कि आप इसको छोटा सा लिख दीजिए आई, साइन आई, और अपान में sine A by two, A की वैल्यू सिक्सटी तो ए बाई टू मतलब साइन थर्टी, साइन थर्टी को रूट टू से मल्टीप्लाई करिए और साइन आई के बराबर हो जाएगा। Sine i equal to root two और साइन थर्टी की वैल्यू कितनी, वन अपान टू, इसको सॉल्व करेंगे कितना हो जाएगा, साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू, तो ये हो गया आपका one upon root two, one upon root two, और वन अपान रूट टू का मतलब sine forty five degree, sine forty five degree compare कर देंगे तो हमें एंगल ऑफ इंसिडेंस आई की वैल्यू मिल जाएगी फोर्टी फाइव डिग्री। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक, चलिए तो ये था आपका, यानी आपको बस इतना ध्यान रखना है। कई लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ए की वैल्यू रख देंगे, फिर कंफ्यूज होंगे कि डेल एम निकल रहा है और डेल एम निकाल के क्या करेंगे, कुछ नहीं करना है, आपको ये रिजल्ट याद रखना है। हमने पहले ही क्वेश्चन में पूरा बता दिया प्रिज्म का जितना भी डिटेल्स है उतना ही ध्यान रखिए, तो आपको ये पूरी वैल्यू आई की वैल्यू, पूरा ये जो टर्म है आई की वैल्यू सीधे सीधे यहाँ से मिल जाएगा। अगला सवाल देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन में कह रहे हैं कि a ray of light passes through an equilateral prism of glass in such a manner that the angle of incidence is equal to the angle of emergence.
and each of these angles is equal to three by four of the angle of prism, the angle of deviation is. ठीक है, तो ये सवाल देखिए इसको ध्यान से, इसमें कह रहे हैं कि इक्विलेटरल ट्रायंगल है, मतलब समबाहु प्रिज्म है, मतलब तीनों की तीनों इसकी भुजाएं बिल्कुल बराबर है, और तीनों भुजाएं बिल्कुल बराबर हैं तो ये तीनों एंगल भी बराबर होंगे, और तीनों एंगल बराबर होने का मतलब 180 डिग्री को डिवाइड करिएगा तो ये 60 आ जाएगा, ये 60 आ जाएगा और ये 60 आ जाएगा। और अगर ये प्रिज्म का बेस है तो ये हो गया आपका प्रिज्म एंगल ए की वैल्यू 60 डिग्री। और उसके बाद कह रहे हैं कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और angle of emergence, that means I one और आई टू, है ना, एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ जो बनेगा और एंगल ऑफ इमरजेंस इधर बाहर बनेगा। I one और आई टू दोनों बराबर हैं और दोनों एंगल ऑफ प्रिज्म का थ्री बाई फोर है, तो three by four times of angle of prism, और एंगल ऑफ प्रिज्म हमें इक्विलेटरल प्रिज्म से पता चल गया, तो थ्री बाई फोर और यहाँ पर हो जाएगा सिक्सटी। इसको इससे डिवाइड करिएगा, पंद्रह गुणे तीन करेंगे पैंतालीस डिग्री एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस की वैल्यू हो जाएगी। आपतन कोण और निर्गत कोण का मान पैंतालीस डिग्री हो जाएगा। हमें पता करना है एंगल ऑफ डेविएशन, यानी कि डेल की वैल्यू पता करनी है, एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन नहीं, एंगल ऑफ डेविएशन पता करना। और देखिए ऐसे सवालों के लिए ही आपको वो शुरुआत वाली जो कंडीशन हमने बताई थी कि I one plus I two बराबर A plus del, angle of deviation, minimum deviation नहीं, मिनिमम वाले कंडीशन में I one और आई टू दोनों बराबर हो जाते हैं तो फार्मूला बन जाता है आई बराबर A plus del M upon में टू। लेकिन ये इन जनरल है जो कि इस सवाल में यूज होगा, ठीक है। इसी तरह से आपसे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन यहां वाला पूछ सकते थे पहले सरफेस से या दूसरे सरफेस से, तो R one plus R two बराबर ए भी होता है, ये रिजल्ट भी आप याद रखें, R one plus R two बराबर ए की। तो यहां पर क्या करना है आपको, I one और आई टू की वैल्यू क्वेश्चन के अकॉर्डिंग पैंतालीस प्लस पैंतालीस ये नब्बे हो गया, और ए की वैल्यू कितनी है सिक्सटी हो गया, प्लस में डेल हो गया, माइनस कर दीजिए, डेल की वैल्यू आ जाएगी थर्टी डिग्री के, यानी कि विचलन कोण का मान एंगल ऑफ डेविएशन हो जाएगा कितना, थर्टी डिग्री के बराबर, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। ज्यादातर क्या करते हैं लोग कि मिनिमम डेविएशन वाली कंडीशन याद रखते हैं, लेकिन ये वाला कंडीशन याद नहीं रखते, तो आपको ये कंडीशन को याद रखना है, ये वाली कंडीशन, ठीक है। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर, और एक दो क्वेश्चन आपके लिए भी छोड़ेंगे। If one face of a prism of prism angle thirty degree and mu equal to root two is silvered, the incident ray retraces its initial path, the angle of incidence is. अब ये सवाल तो नहीं छोड़ सकते क्योंकि ऐसा कोई क्वेश्चन पीछे हुआ नहीं। एक ऐसे प्रिज्म की बात करनी है जिसका प्रिज्म एंगल थर्टी डिग्री है और उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है रूट टू और उसके एक सरफेस को सिल्वर यानी पॉलिश कर दिया गया है। तो कह रहे हैं कि ऐसे में इंसिडेंट रे जो है वो रीट्रेस करता है अपने इनिशियल पाथ को, मतलब लाइट जैसे गई थी सेम वापस वहीं से उसी रास्ते से आ गई। तो हमें एंगल ऑफ इंसिडेंस यानी कि आई की वैल्यू बतानी, ठीक है। तो एक ऐसा प्रिज्म हम यहां पर बना सकते हैं जिसका एंगल ऑफ प्रिज्म हो जाएगा 30 डिग्री के, और आपको इसके ऊपर लाइट को इंसिडेंट करना है और लाइट को कुछ इस तरीके से इंसिडेंट करना है, हमें तो नहीं पता कितने एंगल पर होगा, वही एंगल पता करना है। तो रिफ्रैक्शन के बाद जो लाइट इस सरफेस पर पहुंचेगी, सपोज हमने इसी को सिल्वर किया है या पॉलिश किया हुआ है, तो ये लाइट जो इसके ऊपर गिर रही है एक्चुअल में वो बिल्कुल इस सरफेस के अगर परपेंडिकुलर इंसिडेंट होगी तभी तो ये, यानी अगर ये बिल्कुल परपेंडिकुलर गिरेगी, आपको पता है किसी भी प्लेन सरफेस के ऊपर लाइट जब इंसिडेंट होती है तो उसका रिफ्लेक्शन हो जाएगा, और रिफ्लेक्शन का जो लॉ है वो क्या बोलता है कि लाइट जितने एंगल पर आई है नॉर्मल के साथ उतने ही एंगल पर वापस जाएगी अगर प्लेन सरफेस के ऊपर लाइट इंसिडेंट हो रही है तो, यानी angle of incidence equal to angle of refraction होता है। तो अगर यहां पर हमारा ये एक मिरर की तरह काम कर रहा है, प्लेन मिरर की तरह काम कर रहा है, तो जो लाइट गई है वो रिफ्लेक्ट होकर के जब वापस आएगी, और अगर वो बिल्कुल परपेंडिकुलर नहीं गई है तो कुछ एंगल कुछ एंगल बनाते हुए अगर गई थी नॉर्मल के साथ तो कुछ एंगल बनाते हुए वापस भी आएगी, यानी कुछ ऐसे आ सकती है। लेकिन हमें लाइट को यहां पर सेम पाथ पर रीट्रेस करना है, और सेम पाथ पर रीट्रेस करने का मतलब जो एंगल ऑफ इंसिडेंस से वो गई थी अगर वही एंगल ऑफ इंसिडेंस से वापस आएगी तो इसमें सिर्फ यही कंडीशन पॉसिबल है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस ही क्या हो जाए, जीरो डिग्री हो जाए। मतलब जो लाइट ये गई थी ये इस सरफेस के बिल्कुल परपेंडिकुलर हो जाए। आप बताइए सरफेस के बिल्कुल नॉर्मल के ही डायरेक्शन में या बिल्कुल परपेंडिकुलर कोई लाइट आए तो एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया नॉर्मल के साथ जीरो डिग्री, और एंगल ऑफ इंसिडेंस अगर जीरो हो गया तो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के रिफ्लेक्शन के अकॉर्डिंग are की वैल्यू भी जीरो डिग्री, यानी लाइट जब रिफ्लेक्ट होगी तो वो भी सेम पाथ पर वापस जाएगी, तभी आर की वैल्यू जीरो होगी। तो लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के अकॉर्डिंग अगर ये लाइट इस सरफेस के बिल्कुल परपेंडिकुलर इंसिडेंट होती है तभी वो अपने पाथ को रीट्रेस करेगी, और सवाल में बोला है कि पाथ को रीट्रेस कर रहा है, इसका मतलब लाइट बिल्कुल परपेंडिकुलर इंसिडेंट हुआ था, ठीक है, यानी ये एंगल हो जाएगा 90 डिग्री की। अब आप देखिए ये एंगल यही पूरा रहस्य था, अब ये एंगल 90 डिग्री, ये एंगल 30 डिग्री, तो तीसरा ये वाला एंगल बन गया वो कितना हो जाएगा 90 और 30 हो गया, टोटल 180 होता है। इसका मतलब ये वाला एंगल हो जाएगा आपका 60 डिग्री के बराबर, यहां पर जो एंगल बनेगा ये हो जाएगा 60 डिग्री। और आपको पता है करना है एंगल ऑफ इंसिडेंस आई की वैल्यू, आई। अब यहां पर देखिए एक ही सरफेस पर रिफ्रैक्शन हुआ, यहां तो रिफ्लेक्शन होने लगा, तो यहीं से हम एंगल ऑफ इंसिडेंस की बात कर लेते हैं। इसका एक नॉर्मल अगर ड्रॉ करें, ये देखिए इसका नॉर्मल हो गया, ये इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच का एंगल जो है एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया। और, और ये जो रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्रैक्टेड रे जो इधर गई थी, ये रिफ्रैक्टेड रे और ये नॉर्मल के बीच का जो एंगल यहाँ पर होगा वो होगा हमारा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आर की वैल्यू।
और आप ध्यान से देखें, ये हमारा नॉर्मल है, ये नॉर्मल है, ये एक प्लेन सरफेस है, इतना एंगल 60 डिग्री है, तो जो बच गया angle, angle of angle R वो कितना हो जाएगा, टोटल 90 है, तो ये हो जाएगा आपका 30 डिग्री, ठीक है ना। क्योंकि ये जो लाइट ऐसे जाके रिफ्रैक्ट हुई थी, हमने ये पता कर लिया ये बिल्कुल 90 डिग्री होगा तभी रिट्रेस करेगा I इक्वल टू आर के बराबर, तो ये बिल्कुल परपेंडिकुलर यानी ये 90 हो गया, ये क्वेश्चन में 30 दिया था तो इसका मतलब ये एंगल 60 हो जाएगा। और अगर ये ऊपर वाला एंगल हमें पता चल गया कि ये वाला एंगल इतना 60 डिग्री है, ये एंगल, और ये नॉर्मल हमने ड्रॉ किया, ये नॉर्मल ड्रॉ किया है, तो ये टोटल हो जाएगा एंगल कितना, 90 डिग्री। तो अगर ये 60 था तो बचा हुआ 30 डिग्री, यानी आई की वैल्यू पता नहीं है लेकिन आर की वैल्यू मिल गई 30 डिग्री। और इस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिया हुआ है बाहर वाले मीडियम के रिस्पेक्ट में म्यू इक्वल टू कितना, रूट टू की। तो यहाँ पे अगर हम स्नेल का फार्मूला यूज कर लें कि mu equal to sine I upon sine R, sine I upon sine R, तो म्यू की जगह पर रख देंगे रूट टू, और साइन आई इस सरफेस के लिए जो रिफ्रैक्शन हुआ है, आई है हमारा, आई है आई, और जो आर है वो हो जाएगा 30, और साइन 30 की वैल्यू यहाँ पर रख देंगे, साइन 30 की वैल्यू होती है वन अपान टू, तो ये हो जाएगा आपका रूट टू इंटू में one upon two is equal to sine I, और यहाँ से आप देखिए टू है तो टू का मतलब root two into root two, एक रूट टू से कट, कट जाएगा, तो one upon root two is equal to sine I, और one upon root two sine forty five की वैल्यू है तो sine forty five equal to sine I, इसका मतलब angle of incidence I equal to क्या हो जाएगा 45 डिग्री, यानी कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा।
तो साइन थर्टी की वैल्यू
ठीक है, तो इस तरह के सवाल आपके प्रिज्म से अच्छे सवाल ऐसे बन सकते हैं जिसमें एक सरफेस को पॉलिश वगैरह करने की बात हो, तो उस सिचुएशन के हिसाब से आपको समझना पड़ेगा आर वन की वैल्यू, जैसे ये एक्चुअल में आर वन है और ये एक्चुअल में आई वन है, जो हम I one R one I two R two की बात करते हैं, तो यहाँ पर हमें देखिए ये हमारा आई वन है और ये हमारा आर वन है। यहाँ हम आई टू और आर टू की बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें उसकी जरूरत भी नहीं है, और दूसरा ये कि लाइट बाहर जा भी नहीं रही, ठीक है ना। तो बस यहाँ से आई की वैल्यू मिल जाएगी। और इस तरह से आगे भी एक सवाल है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 13 में देखिए, two thin prism of crown glass have refractive index refracting angles of 10 degree and 20 degree. देखिए रिफ्रैक्टिंग एंगल का मतलब होता है प्रिज्म एंगल, है ना, रिफ्रैक्टिंग एंगल का मतलब होता है प्रिज्म एंगल या फिर प्रिज्म कोण। तो कह रहे हैं कि क्राउन कांच से बना हुआ दो प्रिज्म है और उन दोनों प्रिज्म का प्रिज्म एंगल 10 डिग्री है और दूसरे वाले का 20 डिग्री है। फाइंड द डिस्पर्सिव या the dispersive powers of these prisms are, इनका जो डिस्पर्सिव पावर है या वर्ण विक्षेपण क्षमता है उनका अनुपात इसमें से क्या होगा।
तो ये सवाल थोड़ा सा ट्रिकी है, आपको देखना चाहिए कि dispersive power omega equal to होता है थीटा अपान में डेल वाई, अभी पीछे क्वेश्चन किया था हमने, और थीटा का मतलब होता है del V minus del R, del V minus del R और ये अपान में डेल वाई। फिर हमने इसको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले फार्मूले में जब चेंज किया था तो ये क्या आया था, ये आया था mu V minus mu R और अपान में आया था म्यू वाई माइनस में वन। और आप यहां से देखिए कि ये आपका डिस्पर्सिव पावर ओमेगा इस फार्मूले से साफ साफ दिख रहा है कि सिर्फ और सिर्फ अलग अलग कलर के लिए जो उस मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो अलग अलग कलर के लिए उस मीडियम का, उस मटेरियल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होगा, ये भी उस मीडियम की ही क्वालिटी है। ये वाला मटेरियल, ये जो मटेरियल यूज हुआ है ये वायलेट, रेड और येलो के लिए अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स शो करेगा। लेकिन एक दूसरा मटेरियल अगर हम ले लें और वो उसमें अलग मटेरियल यूज किया हमने, तो ये उन्हीं तीन अलग अलग कलर्स के लिए कुछ अलग अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स शो करेगा। तो जो भी ये लोग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स शो कर रहे हैं उन्हीं कलर्स के लिए, और जो भी ये लोग शो कर रहे हैं, ये डिपेंड कर रहा है कि इनका मटेरियल कैसा था, उस मटेरियल के हिसाब से ये सबके लिए अपना रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डिसाइड करेगा। इसका मतलब किसी भी मीडियम का, किसी भी प्रिज्म का जो डिस्पर्सिव पावर होता है वो सिर्फ और सिर्फ इसके मटेरियल के ऊपर डिपेंड करता है, या कह लीजिए इसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर डिपेंड करता है। तो यहां पर यह मैटर करता ही नहीं कि यहां पर प्रिज्म एंगल की वैल्यू क्या है, एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या है, ठीक है ना। तो डिस्पर्सिव पावर सिर्फ और सिर्फ इस मटेरियल के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर डिपेंड करता है, इसलिए प्रिज्म एंगल 10 हो, 20 हो, 30 हो, कोई मतलब नहीं, दोनों अगर सेम मटेरियल के बने हैं, दोनों के दोनों जो लेंस थे वो क्राउन ग्लास के बने थे, तो दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम होगा, और दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम है तो दोनों का जो डिस्पर्सिव पावर ओमेगा है वो भी सेम होगा, तो इसका रेशियो आएगा वन रेशियो वन, ठीक है, वन रेशियो वन। एक क्वेश्चन ये भी पूछा गया है आपके प्रीवियस ईयर में कि आ, इस तरह से नहीं करके वो उन्होंने इस तरीके से पूछा है कि रिफ्रैक्टिव डिस्पर्सिव पावर किस प्रॉपर्टी के ऊपर डिपेंड करता है, वेवलेंथ के ऊपर, एंगल ऑफ इंसिडेंस के ऊपर, मटेरियल के ऊपर, या इनमें से कोई नहीं। तो आपको ध्यान रखना है कि डिस्पर्सिव पावर सिर्फ और सिर्फ मटेरियल की प्रॉपर्टी है, यानी कि उसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। इसमें हिंदी लिखना भूल गए हैं, बट हम यहां पर आपको एक्सप्लेन कर देना इसका क्या मीनिंग है। A prism of certain angle deviates the red and blue rays by 8 degree and 12 degree respectively. Another prism of the same angle deviates the red and blue rays by 10 degree and 14 degree respectively. The prism are small angled and made of different materials. The dispersive power of the materials of the prism are in the ratio. यानी हमारे पास यहां पर कह रहे हैं कि दो प्रिज्म है और दोनों प्रिज्म का जो प्रिज्म एंगल है वो सेम है, ठीक है ना। The prism of certain angle, और उसके बाद कह रहे हैं कि उसके बाद another prism of the same angle, यानी दोनों प्रिज्म का जो एंगल ऑफ प्रिज्म है वो जो भी है वो सेम है।
इसके ऊपर करें, जब लाइट को हम इंसिडेंट करते हैं तो ये जो डेविएशन शो कर रहे हैं रेड कलर के लिए और वायलेट कलर के लिए, रेड के लिए 8 डिग्री और वायलेट के लिए 12 डिग्री। ये क्या कर रहे हैं, इनके ऊपर व्हाइट लाइट इंसिडेंट करने पर ये रेड कलर के लिए डेविएशन 10 डिग्री और वायलेट कलर के सॉरी ब्लू कलर के लिए जो डेविएशन है वो 14 डिग्री शो कर रहे हैं। पहली बात तो सवाल में दिया हुआ कि दोनों के दोनों हमारे जो प्रिज्म है वो डिफरेंट मटेरियल के बने हुए हैं, और अगर डिफरेंट मटेरियल के बने हुए हैं तो इनका refractive index sorry dispersive power अलग अलग होगा। तो हमें ओमेगा वन और ओमेगा टू का रेशियो पता करना है, हमें पता करना है ओमेगा वन अपान में ओमेगा टू की वैल्यू, ठीक है। ओमेगा का फार्मूला आप डेविएशन के टर्म में जानते हैं, थीटा अपान डेल वाई बोलते हैं, और थीटा का मतलब यहाँ पर हो गया क्या, डेल वी माइनस में डेल आर, और अपान में ये हो जाएगा डेल वाई डेविएशन के टर्म में। बाकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के टर्म में आपको पता है म्यू वी माइनस में म्यू आर और अपान में हो जाएगा म्यू वाई माइनस में वन की। तो यहाँ पर डेविएशन एंगल दिया हुआ है, ये हमारा डेल आर है, ये डेल वी है, ये डेल आर है, ये डेल वी है, दो अलग अलग कंडीशन में। हमें येलो कलर का डेविएशन इसमें भी नहीं दिया है और इसमें भी नहीं दिया है, और येलो कलर का जो डेविएशन होता है उसको हम बोलते हैं मीन डेविएशन, यानी वायलेट और रेड कलर के डेविएशन का वो एवरेज डेविएशन शो करता है येलो कलर, जिसको हम यहाँ पर इस फार्मूले में भी यूज करते हैं, ठीक है ना। यानी एंगुलर डिस्पर्सन और मीन डेविएशन के रेशियो को ही डिस्पर्सिव पावर बोलते हैं। तो मीन डेविएशन अगर हम यहां से निकालें डेल वाई, तो डेल वाई आएगा del V plus del R upon two से। यहां पर अगर निकालें डेल डैश वाई तो ये आएगा डेल डैश वी और del dash R upon two से। तो यहाँ पर दोनों को प्लस करके आधा करेंगे, 20 का आधा हो जाएगा यहाँ पर 10 डिग्री, और यहाँ पर दोनों को प्लस करके आधा करेंगे तो ये 24 का हो जाएगा कितना, 11 डिग्री। ये दोनों केसेस में हमने डेल वाई निकाल लिया है ना, मीन डेविएशन। बस आप यहाँ पर रख दीजिए omega one upon omega two, तो ओमेगा वन के लिए फार्मूला हो जाएगा डेल वी माइनस में डेल आर अपान में डेल वाई डिवाइडेड बाई दूसरे वाले के लिए ये हो जाएगा del dash V minus del dash R और अपान में डेल डैश वाई। सबकी वैल्यू पुट कर देंगे। सबकी वैल्यू पुट करने के बाद देखिए डेल वी वायलेट कलर का 12, डेल आर रेड कलर का 8 और येलो कलर का कितना आ गया 20 का आधा 10 अपान। यहां पर देखिए वायलेट कलर के लिए 14, रेड कलर के लिए 10 और दोनों का जो मीन आया है वो आया है आपका येलो कलर के लिए कितना 11, ठीक है ना। सॉरी ये कुछ गड़बड़ हो गया क्या, चौदह दस चौबीस, चौबीस का आधा बारह। कैलकुलेशन मेरा आप लोगों को पता ही, मैं कैलकुलेशन में मैंने वो बताया भी था आप लोगों को कि आज़ादी के पहले वाला जो केस हुआ था, मैं है ना डेढ़ सौ साल पहले, वहाँ से मेरा कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो गया है, इस वजह से ये थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाता है। तो इसमें क्या करेंगे, बारह माइनस आठ चार हो जाएगा और बटे में दस हो जाएगा और मुझे सावधानी से करना होगा, नहीं तो कैलकुलेशन नेक्स्ट लेवल पर चला जाएगा। ये हो जाएगा यहाँ पर फोर और यहाँ पर कितना हो जाएगा ये ट्वेल्व, यहाँ पर ट्वेल्व। ठीक है, सॉल्व कर लेते हैं। ये रिवर्स होके मल्टीप्लाई करेगा, ये से कैंसिल हो जाएगा, आपको मिलेगा ट्वेल्व और अपान में टेन। तो इसको आप टू से कैंसिल कर दीजिए, दो से छः हो जाएगा, यहाँ पर पाँच हो जाएगा, यानी कि आ जाएगा six ratio five, six ratio five, यानी कि ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो बस आपको ये फार्मूला याद रखना था और एक चीज ये याद रखना था कि येलो कलर का डेविएशन वायलेट और रेड कलर के डेविएशन के एवरेज के बराबर होता है। तो हमने दोनों जगह से एवरेज वाई निकाल लिया और ये फार्मूले में रेशियो हमने निकाल लिया। सिंपल सा एक कैलकुलेशन था, आंसर आ जाएगा सिक्स रेशियो फाइव। ठीक, चलिए अगला सवाल देखिए फिफ्टीन। इसमें करें कि if the ratio of amounts of scattering of two light waves is one ratio four, the ratio of their wavelength is. मतलब स्कैटरिंग का जो अमाउंट है उसका रेशियो दिया हुआ है और हमें वेवलेंथ का रेशियो पता करना है। तो इसके लिए आपके पास है रैले स्कैटरिंग का फार्मूला। रैले स्कैटरिंग का फार्मूला कब यूज होता है? जब स्कैटरर की साइज इंसिडेंट लाइट के वेवलेंथ से बहुत ही कम हो। स्कैटरर का साइज ए बहुत ही ज्यादा छोटा होगा इंसिडेंट लाइट के वेवलेंथ से, तो ऐसे में जो स्कैटरिंग होती है इसको हम बोलते हैं इलास्टिक स्कैटरिंग। इलास्टिक स्कैटरिंग का मतलब कि ये स्कैटरर है, इसके ऊपर लाइट गई, ये सबसे पहले क्या करता है, इस लाइट को एब्जॉर्ब करता है, एब्जॉर्ब करने के बाद ये इमिट करता है, जिसको हम बोलते हैं स्कैटरिंग हो गया। तो अगर इंसिडेंट लाइट की वेवलेंथ और स्कैटर्ड लाइट की वेवलेंथ दोनों सेम है तो इस तरह के स्कैटरिंग को हम बोलते हैं इलास्टिक स्कैटरिंग। ठीक है, तो ये आपका जो रैले स्कैटरिंग है वो इलास्टिक स्कैटरिंग ही है। इन इलास्टिक वाला केस रमन स्कैटरिंग है जो कि हमें नहीं पढ़ना है। ठीक है ना। तो इलास्टिक स्कैटरिंग या रैले स्कैटरिंग के अकॉर्डिंग जो स्कैटर्ड लाइट की इंटेंसिटी है या अमाउंट है, amount of scattering proportional to one upon lambda power four, यानी इंसिडेंट लाइट के वेवलेंथ के पावर फोर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है स्कैटर्ड लाइट की इंटेंसिटी। इसी को हम बोलते हैं रैले स्कैटरिंग। ठीक है ना। तो इसी की वजह से आसमान का रंग नीला दिखाई देता है पृथ्वी से देखने पर, और चंद्रमा से देखेंगे तो वो काला दिखाई देगा क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं होता है। यही इन्हीं चीज़ों से हम उनको एक्सप्लेन करते हैं। तो हमें स्कैटरिंग का जो रेशियो है वो दिया हुआ है, यानी आप कह सकते हैं हमें I one upon I two दिया हुआ है, ये है वन रेशियो फोर, और हमें जो पूछ रहे हैं वो पूछ रहे हैं lambda one upon lambda two के। तो आप यहाँ से अगर रेशियो निकालेंगे तो आपको मिलेगा I one upon I two is equal to, चूंकि उल्टा रिलेशन है तो ये इस तरह का मिलेगा लैम्डा टू पावर फोर और अपान में लैम्डा वन पावर फोर, जिसको हम लैम्डा टू और अपान में लैम्डा वन का होल पावर फोर बोल सकते हैं। और I one upon I two की वैल्यू रखेंगे यहाँ से वन अपान फोर, और यहाँ से हो जाएगा लैम्डा टू और अपान में लैम्डा वन, इसका होल पावर फोर। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए पावर फोर है तो आप इसको एक काम करिए, पावर टू का पावर टू कर दीजिए, अब इसका आप दोनों साइड का स्क्वायर रूट लीजिए, तो स्क्वायर रूट लेंगे तो ये वाला टू हट जाएगा और इधर स्क्वायर रूट लेने पर ये फोर का बन जाएगा टू, ठीक है ना। अब इसका पावर टू है और इस, अब इसका दोबारा से अगर हम स्क्वायर रूट लें तो ये वाला भी कैंसिल हो जाएगा और इधर स्क्वायर रूट हो जाएगा तो ये बन जाएगा वन अपान रूट टू और इधर बनेगा क्या लैम्डा टू और अपान में लैम्डा वन। लेकिन हमें तो निकालना था lambda one upon lambda two, तो इसी का उल्टा कर देंगे तो lambda one upon lambda two equal to हो जाएगा रूट टू और अपान में, तो रूट टू अपान वन यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए एक उल्टा रिलेशन भी दिया था, तो आपको ध्यान रखना है कि पहला हमेशा पहला ही रहेगा। अगर ये I one upon I two है तो हमें lambda one upon lambda two निकालना है। अगर आप इसको I two upon I one बोल रहे हैं तो हमें lambda two upon lambda one निकालना है, ठीक है। तो इसको हमने नाम दिया I one upon I two one upon four को, तो हमें भी finally lambda one upon lambda two ही निकालना होगा, जबकि इसका उल्टा भी ऑप्शन दिया हुआ है कंफ्यूज करने के लिए, ठीक। बस इसमें इतना ही। अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में क्या कह रहे हैं कि the angle of prism is thirty degree, the rays incident at angle of sixty degree at one refracting face suffers a deviation of thirty degree, then the angle of emergence is. Angle of emergence का मतलब हमें हमें I2 की वैल्यू बतानी है। ये क्वेश्चन छोड़ दें आप लोगों के लिए, ये क्वेश्चन को हम छोड़ दे रहे हैं क्योंकि ऐसा ही पीछे हमने एक क्वेश्चन लिया था जिसमें दूसरे वाले सरफेस को पॉलिश किया गया था और उसके बेसिस पर हमने आई और आर डिसाइड आर डिसाइड करके हमने फार्मूला यूज किया, उसमें से हमने आई की वैल्यू निकाली थी। आप इसको थोड़ा सोचिएगा, इसको आप ट्राई करिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन भी कुछ उसी तरीके से जाएगा और आपको वो जनरल फार्मूला यूज करना होगा कि I one plus I two बराबर ए प्लस डेल्टा और R one plus R two बराबर ए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 17 में कह रहे हैं कि a thin prism made of glass is dipped in water, then the minimum deviation with respect to air by it will be. यानी एक थिन प्रिज्म है और इस थिन प्रिज्म को थिन प्रिज्म को एक वाटर के मतलब एक वाटर नहीं, वाटर के अंदर डुबा दिया गया और वाटर के अंदर डुबाने के बाद जो मिनिमम डेविएशन की वैल्यू आएगी उस मिनिमम डेविएशन की वैल्यू एयर के एयर में जब आपका प्रिज्म था, ये प्रिज्म आपका एयर में है और ये प्रिज्म आपने वाटर के अंदर डुबा दिया है, तो यहाँ पर भी कुछ मिनिमम डेविएशन आया होगा, यहाँ पर भी कुछ मिनिमम डेविएशन आया होगा। तो ये कह रहे हैं कि आपको यहाँ वाला मिनिमम डेविएशन बताना है लेकिन एयर वाले डेविएशन के रिस्पेक्ट में। तो आप कर लीजिए ऐसे, deviation of incident light in water, deviation of incident light in air, और सवाल में कह रहा है हमें बताना है जल में डुबाने पर न्यूनतम विचलन, लेकिन वायु के सापेक्ष, यानी जल में डुबाने पर डेविएशन ये हुआ और वायु के सापेक्ष का मतलब डेल ए से डिवाइड करना पड़ेगा, इसके रिस्पेक्ट में हमें इसकी वैल्यू को बताना, ठीक है।
तो इसमें आपको पता है कि प्रिज्म है और प्रिज्म से डेविएशन का जो फार्मूला हमारे पास है थिन प्रिज्म से, वो फार्मूला है म्यू माइनस वन और इंटू में ए। तो इस वाले केस में जब आपका प्रिज्म एयर में रखा हुआ था तो लाइट एयर से प्रिज्म के अंदर या एयर से ग्लास के अंदर जा रही थी, तो इस म्यू का मतलब क्या है, इसको तो हम डेल ए बोल दे रहे हैं और इसका मतलब है A mu G, refractive index of glass with respect to air, और उसके बाद हो जाएगा इनटू में ए, ठीक है। और हम चाहे तो यहाँ पर वैल्यू रख देते हैं, ए म्यू जी की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन भी है, ये वैल्यू है थ्री बाई टू, तो three by two minus one यानी कितना हो जाएगा ये वन बाई टू और इंटू में ए। ये डेल ए की वैल्यू मतलब एयर में डेविएशन की वैल्यू होगी। जब इसी प्रिज्म को हमने वाटर के अंदर डाल दिया तो अब इसके डेविएशन का जो फार्मूला इसको डेल डब्ल्यू बोलेंगे और म्यू की जगह पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अब किसका हो गया, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास या prism with respect to water हो गया, तो यहां पर हो जाएगा ये डब्ल्यू म्यू और जी माइनस में वन और इंटू में वाटर से ग्लास में लाइट जा रही है, ठीक है। अब ये डब्ल्यू एन जी की वैल्यू क्वेश्चन में नहीं गिवन है, आपको ए एन डब्ल्यू की वैल्यू गिवन है। तो हमने आपको पैरेलल मीडियम वाला फार्मूला बताया था, उस फार्मूले में यही निकल के आया था two N three equal to one N three और अपान में वन एन टू, या इसको वाटर एयर और ग्लास के केस में W N G equal to A N G और अपान में क्या ए एन डब्ल्यू। तो यहां से हमें निकालना होगा डब्ल्यू म्यू जी या डब्ल्यू एन जी की वैल्यू ए एन जी और ए एन डब्ल्यू से यहां से। तो ए एन जी की वैल्यू कितनी है, ये है आपका थ्री बाई टू और अपान में ए एन डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है फोर बाई थ्री। तो इसको आप उल्टा करके मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये हो जाएगा नाइन बाई एट, ठीक है। तो यहां पर हमें रखना होगा nine by eight minus one into में ए, यानी कि ये सॉल्व करने के बाद वन बाई एट और इंटू में, तो ये हमने इस प्रिज्म का प्रिज्म का डेविएशन कैलकुलेट कर लिया वाटर के अंदर, हमने प्रिज्म का डेविएशन कैलकुलेट कर लिया एयर के अंदर, लेकिन हमें वाटर के अंदर डेविएशन की वैल्यू चाहिए इसके रिस्पेक्ट में कि इसके हिसाब से कितने गुना है। तो हमें del W upon del A चाहिए, तो डेल डब्ल्यू की वैल्यू है one by eight A, divide कर दीजिए वाटर वाले से एयर वाले से, तो वन अपान टू ए, ए से ए कैंसिल, इसको उल्टा करके मल्टीप्लाई करेंगे, one upon eight into one upon two बन जाएगा टू अपान वन, इससे डिवाइड करिए फोर, तो कुल मिला के आएगा वन अपान फोर, यानी del W by del A is equal to one upon four के, ठीक है। तो वन अपान फोर यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक। चलिए बस दो तीन क्वेश्चन और हैं, इसमें से दो कर देते हैं, एक छोड़ देते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 में करें कि angular separation between two colours of spectrum depends upon. दो कलर्स का अगर कोई स्पेक्ट्रम है तो उनका जो एंगुलर सेपरेशन है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, एंगल ऑफ डेविएशन के ऊपर, एंगल ऑफ इंसिडेंस के ऊपर, साइज ऑफ प्रिज्म के ऊपर और ऑल ऑफ these, इन तीनों के ऊपर।
ये सवाल आपके लिए है। पीछे भी ये क्वेश्चन हमने छोड़ा हुआ है होमवर्क के लिए, आप उनको भी करिएगा और इसको भी करिएगा। कमेंट सेक्शन में आप अपना आंसर जरूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, the angle of deviation for a prism is greatest for. किसी भी प्रिज्म में डेविएशन सबसे ज्यादा किस तरह के, किस कलर के लिए होता है? आपने अभी अभी देखा कि हम किसी भी मीडियम की बात कर लें, ट्रांसपेरेंट मीडियम के लिए, तो mu V is greater than क्या होता है, म्यू आर के। और डेविएशन जो होता है वो म्यू के ऊपर सीधे सीधे ऐसे डिपेंड करता है, del equal to mu minus one into A. यहाँ से साफ साफ पता चल रहा है कि अगर हम वायलेट कलर के लिए निकालें तो वायलेट कलर के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फार्मूला, रेड कलर के लिए निकालें तो रेड कलर के लिए यहाँ पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का फार्मूला यानी म्यू आर और माइनस में वन इंटू में ए। और आप देखिए इन दोनों ही केस में साफ साफ पता चल रहा है कि अगर म्यू वी की वैल्यू ज्यादा है म्यू आर से तो डेल we की वैल्यू भी आएगी डेल आर से, तो आप कह सकते हैं del V is greater than del R. White light के स्पेक्ट्रम में जो सेवन कलर्स की हम बात करते हैं उसमें सबसे ज्यादा डेविएशन होता है वायलेट कलर का और सबसे कम डेविएशन होता है रेड कलर का। इसीलिए तो हमें ये व्हाइट लाइट का स्पेक्ट्रम ऐसा मिलता है, ऐसे लाइट गई है और डेविएशन इस तरीके से होता है सभी कलर्स का। सबसे नीचे होता है आपका वायलेट कलर और सबसे ऊपर होता है आपका रेड कलर। बाकी लोग इसके बीच में आएंगे और उसका पैटर्न है V I B G Y O R VIBGYOR. तो सबसे ज्यादा डेविएशन हो गया वायलेट कलर का और सबसे कम डेविएशन हो गया रेड कलर का। ठीक, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा डेविएशन इन्होंने पूछा था, सबसे ज्यादा हो जाएगा वायलेट का। कई बार वायलेट ना दे करके ब्लू देता है, तो अगर ये ऑप्शन ना होता फिर ये करेक्ट हो जाता है ना, ब्लू या इंडिगो। ठीक, चलिए तो आज की इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। इसमें करें chromatic aberration of a lens is, यानी लेंस का जो Chromatic Aberration है वो फोकल लेंथ पर डिपेंड नहीं करता, या करता है और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, या इस तरीके से डिपेंड करता है, या फिर इस प्रकार से डिपेंड करता है। तो देखिए सबसे पहले तो आप देखिए Spherical Aberration वाला क्वेश्चन तो बड़ा ही पॉपुलर है कि Spherical Aberration या फिर गोली विपथन जो होता है वो फोकल लेंथ के पावर माइनस थ्री के हिसाब से डिपेंड करता है, या फिर one upon focal length power three हो जाएगा। और इस Spherical Aberration को मिनिमाइज करने के लिए हमारे पास कंडीशन है डी बराबर F one minus F two के, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें Chromatic Aberration की, Chromatic Aberration यानी वर्ण विपथन की, तो वर्ण विपथन के लिए हमारे पास फार्मूला है यहां पर एफ आर माइनस में F V is equal to omega into F Y. और आप यहां से देखिए साफ साफ पता चल रहा है कि Chromatic Aberration उस लेंस के, उस लेंस में येलो कलर के लिए जो फोकल लेंथ होगा उस फोकल लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अगर हम दो अलग अलग लेंस यूज करें, अलग अलग मटेरियल्स के बने हुए हैं, तो कोई एक मटेरियल होगा जो येलो कलर के लिए फोकल लेंथ जिसका कम काम कर रहा होगा, ये फोकल लेंथ है येलो कलर का, और कोई ऐसा हो सकता है जिसमें येलो कलर के लिए फोकल लेंथ ज्यादा होगा। तो जिसमें ये फोकल लेंथ येलो कलर वाला ज्यादा है ओवरऑल, उसका, उसके अंदर Chromatic Aberration भी क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा, उसके अंदर वर्ण विपथन भी ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि उत, उत, इमेज जो है वो उतना ज्यादा फैला हुआ आपका बनेगा, ठीक है।
तो यहाँ से हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि Chromatic Aberration ओमेगा के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और फोकल लेंथ के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी प्रोपोर्शनल टू आप एफ कह सकते हैं, प्रोपोर्शनल टू आप ओमेगा भी कह सकते हैं। तो Spherical Aberration वाला क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है, हो सकता है Chromatic Aberration आपसे पूछ लिया जाए। Spherical Aberration को रिड्यूस करने का यही कंडीशन है। और इसमें जो दोनों लेंस हम यूज करते हैं वो कैसे लेंसेज हम यूज करते हैं, प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, है ना। प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस यूज करके हम Spherical Aberration को रिड्यूस कर सकते हैं, बट उनके बीच की जो डिस्टेंस होनी चाहिए, सेपरेशन होना चाहिए, वो ये होना चाहिए। अगर हम Chromatic Aberration की बात करें तो Chromatic Aberration में जो हमारे पास कंडीशन है, अगर दोनों लेंस को हम चिपका के रख रहे हैं तो वो हो जाएगा omega one plus F one और omega two upon F two बराबर जीरो वाली कंडीशन। इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने वाले कॉन्वेक्स और कॉन्केव लेंस जो होंगे, है ना, कॉन्वेक्स और कॉन्केव, ध्यान रखना है आपको ये आंसर। Chromatic Aberration के लिए ऐसे दो लेंस चाहिए और Spherical Aberration के लिए ये वाला लेंस चाहिए। और कंडीशन ये है, यहाँ पर एक कंडीशन ये है, लेकिन अगर सेपरेशन वाली बात हो जाए तो ऐसा वाला फार्मूला इसमें भी है, ये है omega one F two plus omega two F one और अपान में हो जाएगा ओमेगा वन प्लस में ओमेगा टू। इसमें अगर ये कंडीशन लगा दें कि दोनों सेम मटेरियल के यूज हो रहे हैं लेंस, तो ध्यान रखना है ऐसे कंडीशन में आपको कॉन्वेक्स और कॉन्केव नहीं लेना है, ऐसे में दोनों कॉन्वेक्स हो सकते हैं, क्योंकि ये कॉन्वेक्स और कॉन्केव वाले केस में ये वाली कंडीशन होल्ड नहीं करती, ये आपको हमने पीछे भी बता दिया है, क्योंकि ये होल्ड कराएँगे तो ये ग्लास प्लेट बन जाएगा। यहां पर आप ये कंडीशन होल्ड कर सकते हैं और ये कंडीशन होल्ड करेंगे तो यहां से जो डी बराबर हो जाएगा वो हो जाएगा F one plus F two और अपान में टू। ठीक है, तो ये Chromatic Aberration को रिड्यूस करने की कंडीशन है, ये स्फेरिकल के लिए। लेंस का टाइप, लेंस का टाइप, Chromatic Aberration की वैल्यू किसके ऊपर डिपेंड करती है, तो ये एफ के ऊपर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और यहाँ पर ये एफ के पावर थ्री के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। ठीक है, बस I hope कि ये जितने भी क्वेश्चन हमने आज की इस क्लास में डिस्कस किए, इन सारे क्वेश्चंस में हमने कोशिश किया है कि एक्सप्लेनेशन के थ्रू या जो भी क्वेश्चंस के टाइप हमने सेलेक्ट किए हैं, सारे के सारे जो कॉन्सेप्ट हैं और जितना भी इसका डायमेंशन है वो सब इसके अंदर कवर हो गया। अगर कोई क्वेश्चन हमसे छूट भी गया है तो आप प्रीवियस ईयर के वो सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करिएगा, और मैं आपको एश्योर करता हूं कि जितने भी कॉन्सेप्ट यहाँ पर डिस्कस हुए हैं इन्हीं के माध्यम से वो क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएँगे। बाकी अगर आपने Chromatic Aberration या प्रिज्म के बारे में प्रॉपर तरीके से कभी भी थियरी को नहीं पढ़ा हुआ अच्छे से, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ Supplementary lectures का, आप उसको देख लीजिए, आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएँगे। उसके बाद आप क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, सॉल्व हो जाएँगे। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। बाकी आप लोग पढ़ाई करते रहें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। मिलेंगे आपसे अगले लेक्चर में और उसमें भी हम रे ऑप्टिक्स के ही टॉपिक को डिस्कस करेंगे। Thank you.